Hey guys, welcome to Resource Point. आज अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Vision Ias की करंट अफेयर्स जो कि हमारी अक्टूबर मंथ की है। तो चलिए न्यू मंथ की हम लोग स्टार्ट करते हैं और इसमें हम लोग देखने वाले हैं यहाँ पे POLITY एंड गवर्नेंस। इस बार POLITY एंड गवर्नेंस में सिर्फ दो आर्टिकल हैं which is again very important. एक तो मैं अपने ही फील्ड से रिलेटेड बताऊंगी which is all about digitization of land records, because I am revenue officer, so I am dealing right now land dispute. So जो डिजिटाइजेशन करने की बात की जा रही है जितनी भी लैंड रिकॉर्ड्स है, तो इससे रिलेटेड हम लोग बातें करेंगे and I will share my own experiences and कहाँ पे मैं भी चैलेंजेस फेस कर रही हूँ और आगे आने वाले दिनों में क्या-क्या प्रॉब्लम होने वाली है, वो सारी चीज़ें मैं इस आर्टिकल के माध्यम से आप लोग को बताऊँगी। Then यहाँ पे प्रिवेंटिव डिटेंशन है, तो POLITY की जो एक आर्टिकल है वो भी हमारी यहाँ पे, अ, रिवाइज हो जाएगी। Then हम लोग यहाँ पे जो भी न्यूज़ शॉर्ट्स में है उसे हम लोग डिस्कस करेंगे। So let's start with the first article. But इससे पहले अगर आप लोग को आंसर राइटिंग प्रैक्टिस अगर उस ग्रुप को ज्वाइन करनी है, टेलीग्राम ग्रुप है हमारी, uh, and this is running for both BPSC and UPSC। For BPSC जो 67 BPSC मेंस लिखने वाले हैं उन लोगों के लिए स्पेशली है, डेली बेसिस पे यहाँ पे क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाते हैं एंड आप लोग आंसर लिख सकते हो। And for UPSC means, uh, daily basis पे वो आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होता है, ठीक है, with model answer. Model answer भी आप लोग को प्रोवाइड किया जाएगा। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जो डिस-, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो ईमेल आईडी दी गई है उसमें आप लोग मेल करके फर्दर ज्वाइन हो सकते हो। तो चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं digitization of land records in India के बारे में। सबसे पहले आप देखो कि लैंड रिकॉर्ड हर किसी की अपनी, अ, ज़मीन होती है। इवन अगर मैं कहूँ तो हर कोई यहाँ पे जो, जो भी अर्न करते हैं वो एक बार तो ये ज़रूर सोचते हैं कि अपने नाम पे लैंड प्रॉपर्टी तो एक होनी ही चाहिए, ठीक है। और मैक्सिमम लोगों की, मुझे लगता है 99.99 लोगों की यहाँ पे लैंड प्रॉपर्टी है। तो जो लैंड प्रॉपर्टी जितने भी लोगों की है, ये एक बताऊँ तो एक ऐसा लैंड डिस्प्यूट है जो कि नहीं ना ख़त्म होने वाला डिस्प्यूट है। तो बेसिकली क्या किया जा रहा है कि जितने भी लैंड रिकॉर्ड्स है, यानी कि आपके पास भी जो भी ज़मीन है, पर्टिकुलर जो भी इंडिविजुअल है उनके पास जितनी भी ज़मीन है उसको डिजिटाइज़ कर देना। It means कि पेपर तो होंगे, डिड होंगे, ठीक है, सारे कुछ होते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी अब इसको डिजिटाइज़ कर देना सो that हर एक लोग जो है अपने जो भी उनका प्लॉट नंबर है उसमें कितना रकबा है, it means कि कितने लैंड बचे हुए हैं, तो वो सारी डिटेल्स अब वो ऑनलाइन देख सकते हैं। तो इस सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो है स्टेट गवर्नमेंट को कहा गया, कहा गया है कि लोकल सर्वर यहाँ पे इंस्टॉल करना है हर एक स्टेट में, साथ ही साथ इंटरनेट स्पीड भी इंक्रीज़ करना है, वो भी सब रजिस्ट्रार ऑफिसेज में। तो जो यहाँ पे इंटरनेट स्पीड की बात है ये भी एक अलग ही इशू है अगर हम लोग रूरल एरियाज़ में देखें तो। बट देखते हैं और क्या प्लानिंग किया जा रहा है। इसी को देखते हुए ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन सिस्टम लाया जा रहा है, इससे कहा जा रहा है digital India land records modernisation programme, okay. और ये इम्प्लीमेंट किया जा रहा है union ministry of rural development के द्वारा। तो अभी हम लोग देखते हैं कि करंट स्टेटस क्या है, पहले करंट स्टेटस देख लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि कितना काम करना हमें अभी बाकी है।
करंट स्टेटस अगर हम लोग लैंड रिकॉर्ड का देखें तो कंप्यूटराइजेशन जो लैंड रिकॉर्ड का हुआ है, जिसे हम लोग आर ओ आर कह रहे हैं, record of rights, it means कि जितने भी लोग हैं जिनकी लैंड है उसकी राइट, यानी कि आप लोग का हक है, मेरे पास भी ज़मीन अगर मेरे नाम पे है तो वो मेरा हक है, तो मेरे हक का रिकॉर्ड, तो उसे आर ओ आर का कह, कहा जाता है और इसे कहा जाता है रिकॉर्ड ऑफ राइट्स। तो ये कंप्लीट हुआ है 94% विलेजेस में और 29 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज़ में देखें तो ये डिस्प्ले भी कर दिया गया है। साथ ही इंटीग्रेशन अगर आप देखो लैंड रिकॉर्ड्स को प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन के साथ यहाँ पे यहाँ आज के डेट में इंटीग्रेट किया जा रहा है, तो 75% जो है ये कहा जा रहा है कि ऑलमोस्ट डन है। 70% कैडेस्ट्रल मैप जो है वो डिजिटाइज किया गया। तो यहाँ पे देखिए तो कैडेस्ट्रल जो मैप है इनके बेसिस पे 70% जो है वो डिजिटाइज हो चुका है। देखिए कैडेस्ट्रल मैप क्या होता है, कैडेस्ट्रल मैप का काम है कि यहाँ पे बिल्कुल ही ये डिमार्क करता है कि जो भी रियल एस्टेट यहाँ पे बाउंड्रीज़ की है, साथ ही एक प्लॉट की यहाँ पे ये बाउंड्री है तो सेकंड प्लॉट की इस तरीके से बाउंड्री है। तो कैडेस्ट्रल मैप के थ्रू यहाँ पे पता चलता है कि हाँ इस बाउंड्री के इस इसके अंदर जो है इसकी कौन ओनरशिप है, इस प्लॉट की कौन ओनरशिप है। फाइन। तो पहले जो सर्वे हुआ था वो 1908 में हुई है हमारे देश में, उसके बाद भी सर्वे हुई है और रिसेंट टाइम पे भी सर्वे चल रहा है। सर्वे कहने का मतलब है कि लैंड की सर्वे, जिसमें कि यहाँ पे मैप्स वगैरह यूज़ किए जा रहे हैं, सैटेलाइट यूज़ किए जा रहे हैं और इसके बेसिस पे जो है फिर से न्यू खतियान यहाँ पे बनाया जा रहा है। खतियान जिसमें कि लोगों की यहाँ पे खाता, खेसरा और जो प्लॉट होते हैं और जो रकबा होता है वो यहाँ पे डिफाइन की डिफाइंड होता है। ओके, तो इसी को यहाँ पे अभी ऑनलाइन की जा रही है। साथ ही टेक्सचुअल और स्पेशल डेटा इंटीग्रेशन देखें तो ये भी आपका 60% जो विलेजेस है उसका कंप्लीट हो चुका है। तो अगर डेटा की बात करूँ, रियल अगर मैं यहाँ पे बताऊँ तो थोड़ी ये बढ़ा के यहाँ पे बता दी गई है, बट देखिए अभी it will take time, ये एक लॉन्ग प्रोसेस है लैंड प्रॉपर्टीज़ को यहाँ पे डिजिटाइज करना, तो अभी इसमें टाइम लगेगा। अब समझते हैं कि जो digital India land record modernisation programme है, so what is this programme is all about. सबसे पहले समझिए कि सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, it means कि 100% फंड फॉर this scheme ये यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाएगा। तो ऑब्वियसली क्योंकि बहुत बड़ी स्कीम है, आप समझ सकते हो कि जो लैंड की जो डेटाज है उसको यहाँ पे ऑनलाइन किया जा रहा है, तो अच्छी बात है। साथ ही अगर आप लोग देखो तो इस स्कीम की बात करें तो यहाँ पे थ्री मेजर कंपोनेंट होंगे। सबसे पहले जो भी लैंड रिकॉर्ड है उसको कंप्यूटराइज करना है, सेकंड है कि सर्वे करते जाना है, फिर रीसर्वे करना है, फिर जो रजिस्ट्रेशन है उसको भी कंप्यूटराइज करना है। ठीक है, साथ ही अगर हम लोग देखें कि इस प्रोग्राम का ऑब्जेक्टिव क्या है, तो सबसे पहले क्या है कि यहाँ पे लैंड रिकॉर्ड्स को अपडेट करना है। ओके, टाइम टू टाइम आप देखते हो कि जो भी लैंड प्रॉपर्टी है तो जितना भी टोटल रकबा होता है आ, उसमें से आप देखो कुछ कुछ लोग जो है वो बेचते रहते हैं। ठीक है, तो बेच खरीद भी सेल परचेज भी होते रहता है, तो उससे क्या है कि अपडेट नहीं हो पाता है। अगर वो आ, किताबों में है, ऑफलाइन है, तो अपडेट होने में वो थोड़ा इशू है, लेकिन यहाँ पे ऑनलाइन रहेगा तो ये अपडेट होते रहेगा। तो टाइम टू टाइम इसको अपडेट होते रहना है। ऑटोमेटेड एंड ऑटोमेटिक म्यूटेशन है, यहाँ पे दाखिल खारिज भी आप लोग देखते हो कि आज के डेट में सब ऑनलाइन हो चुका है, तो इसलिए म्यूटेशन वगैरह भी कराना है। It means कि दखल कब्जा, कोई भी अगर ज़मीन है तो वो किसके दखल में है। पार्टी ए पार्टी बी जो है आपस में अगर यहाँ पे सेल परचेज कर रहे हैं तो किसके कब्ज़े में था और किसके कब्ज़े में लाना है, तो इसको कहते हैं यहाँ पे म्यूटेशन। ओके, साथ ही आप देखो integration between textual and spatial record, तो जो टेक्सचुअल और स्पेशल रिकॉर्ड है उसमें भी यहाँ पे इंटीग्रेट करके ही काम करना है। साथ ही interconnectivity between revenue and registration, यहाँ पे आप देखो कि रेवेन्यू और रजिस्ट्रेशन जो किया जा रहा है उसके बीच में इंटरकनेक्टिविटी होनी चाहिए। साथ ही यहाँ पे है कि जो आज के डेट में did registration होती है उसको रिप्लेस करना है और साथ ही साथ यहाँ पे एक लिटिल जो यहाँ पे टाइटल गारंटी है उसको यहाँ पे इंक्लूड करना है। तो जो डिड होता है, जैसे कि जिनकी भी ज़मीन होती है उनके नाम पे अगर ज़मीन है उन्होंने किसी से ख़रीदा है तो उसको हम लोग डिड कहते हैं। ओके, जिसको वसीका वगैरह भी कहते हैं। तो ये चीज़ें याद याद रखना, केवाला भी कहते हैं हिंदी में, लेकिन डिड कहते हैं इसे इंग्लिश में। फाइन। अब देखते हैं कि अगर हम लोग लैंड रिकॉर्ड को डिजिटाइज कर देते हैं तो इसका क्या सिग्निफिकेंस है। सबसे पहले तो आप समझ रहे हो कि बेटर क्रेडिट डिलीवरी होगा रूरल एरिया में। It means कि इससे बैंकेबल जो एसेट है ग्रामीण एरिया में ये अच्छे तरीके से क्रिएट हो पाएगा और इससे क्या है कि क्रेडिट ग्रोथ यहाँ पे इसमें हेल्प हो पाएगा, स्पेशली जो हमारी एग्रीकल्चर सेक्टर है, साथ ही एमएसएमई सेक्टर है जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे देश के इंगेज है, तो इन सारे सेक्टर्स में यहाँ पे हेल्प मिल पाएगा। साथ ही अगर हम लोग देखें तो रिड्यूस्ड लिटिगेशन, यहाँ पे क्या है कि ट्रांसपेरेंसी जो इन्हेंस होगा लैंड रिकॉर्ड में, मेंटेनेंस सिस्टम में, तो ये मिनिमाइज़ कर देगा। जितने भी आप देखो कि अगर ऑनलाइन यहाँ पे लैंड रिकॉर्ड रहेगा तो लोगों को बार बार जो है वो ऑफिस आकर नहीं अपने रजिस्टर टू को देखना होगा या फिर जो जहाँ पे लैंड रिकॉर्ड मेंटेन होते हैं ऑफलाइन उसको नहीं शो देखना होगा। तो लोगों की जो परेशानी है बार बार ऑफिस दौड़ना वो भी ख़त्म हो जाएगा। वो आसानी से अपने मोबाइल में अपने लैंड रिकॉर्ड्स का डिटेल देख सकते हैं अगर उनको कहीं भी, भी इशू होता है। तो अगर वो ऑनलाइन ही उनको अपने हाथ में ही अगर लैंड रिकॉर्ड का डिटेल्स मिल जाए तो इससे डिस्प्यूट्स कम हो जाएगा, लोगों की टाइम भी सेव हो जाएगी। इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पे आप देखो न्यू इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाएगा और साथ ही साथ रेवेन्यू जनरेशन भी होगा। इससे जो लोकल रेवेन्यू है वो भी यहाँ पे इन्हेंस हो पाएगी, यानी कि जो प्रॉपर्टी टैक्स बिलिंग वगैरह है, कलेक्शन वगैरह है तो उसके थ्रू। साथ ही यहाँ पे आप देखो जो एफिशिएंसी है पॉलिसी मेकिंग का वो भी इन्हेंस हो पाएगा। डिजिटाइजेशन से क्या हो पाएगा कि जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनको यहाँ पे हेल्प मिल पाएगा कि आप डिसीजंस जो है उसको यहाँ पे इन्फॉर्म डिसीजन को इम्प्रूव करो रिगार्डिंग जो भी यहाँ पे लैंड वैल्यू असेसमेंट है। साथ ही आप देखो कि जो फ्रॉडुलेंट ट्रांजैक्शंस होती है, जो गलत तरीके का ट्रांजैक्शन हो रहा है, ब्लैक मनी आप देखते हो कि बहुत ज़्यादा होता है। It means कि अगर आप देखो कि आपको अपने ज़मीन को अपने ही नाम पे करवानी है तो इसका ब्लैक मनी जो है काफ़ी लोग जो है बिचौलिया होते हैं जो लेन देन करते हैं। साथ ही आप देखो कि यहाँ पे मेनली क्या होता है कि बेनामी ट्रांजैक्शन भी होता है, ज़मीन लेके लोग रख देते हैं लेकिन वो अपने नाम पे नहीं लेते, अपने घर वाले के नाम पे नहीं लेते, वो किसी और के नाम पे लेके रख लेते हैं। तो ये बेनामी ट्रांजैक्शंस जो होती है इन सब पे कंट्रोल किया जा सकेगा। साथ ही ईजी डिसबर्सल हो पाएगा जो भी बेनिफिट्स है वेलफेयर स्कीम का। आप देखो हमारे देश में लैंडलेस फार्मर्स लोग बहुत ज़्यादा हैं, तो उनको उनको यहाँ पे हेल्प मिल पाएगा ना। तो इसलिए यहाँ पे आप देखो क्रॉप इंश्योरेंस मिल पाएगा, ग्रांट मिल पाएगा जो एग्रीकल्चर सब्सिडी वगैरह है। साथ ही यहाँ पे जो ह्यूमन इंटरफेस है रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में वो कम हो पाएगा। ह्यूमन इंटरफेस कम हो पाएगा, it means अभी जो मैं बोली कि यहाँ पे लोगों को ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं हो पाएगी, वो ऑनलाइन ही अपना रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। आज की डेट में तो अगर आपकी प्लॉट है, कहीं ज़मीन है, तो आपको जो रसीद कटवाना होता है वो अभी ऑनलाइन ही होता है। अब आप लोग को ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे बैठ के जो है रसीद कटवाने की ज़रूरत नहीं है। अब ये सारा काम जो है ऑनलाइन ही होता है। तो धीरे धीरे जो है ये ऑनलाइन होते जाएगा, तो इससे क्या होगा, ह्यूमन इंटरफेस कम हो पाएगा और लोगों का टाइम भी बचेगा और ऑफिस में भी जो है यहाँ पे जो टाइम है वो कम हो पाएगा। ठीक है, ऑफिस में लोगों का जो है वो वो भी टाइम सेव हो पाएगा पब्लिक डीलिंग में। लेकिन अब यहाँ पे देखते हैं कि कांस्टेंट क्या क्या है। हम लोग आसानी से तो कह दिए, इतना फ़ायदा भी हम लोग पढ़ लिए, सिग्निफिकेंस भी देख लिए, लेकिन फिर भी आप समझो कि थोड़ी बहुत तो परेशानी है। और मेरी लैंग्वेज में अगर मैं बताऊँ, जो कि मैं इसको डील कर रही हूँ, तो यहाँ पे बहुत परेशानी है। सबसे पहली बात है कि लेगेसी इशूज़ है। डिजिटल रिकॉर्ड जो है वो आप देखो कि बैड डेटा के साथ भी निकल कर आता है। बेसिकली मैं आपको बताती हूँ कि जैसे जो जमाबंदी होता है, ठीक है, रजिस्टर टू इसे कहते हैं, ये ऑफलाइन है, रजिस्टर होते हैं हर एक पंचायत का, हर एक गांव का। इसको क्या करना है कि ऑनलाइन करनी है, it means कि ऐप है, ऐप में इसको चढ़ा देना है। लेकिन अभी क्या हो रहा है ना कि यहाँ पे बहुत सारे मिसिंग डेटाज आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही जो रजिस्टर टू में जिस भी पर्सन का यहाँ पे खाता खेसरा रकबा है, प्लॉट नंबर है और जितना भी यहाँ पे लैंड है, उन सबको यहाँ पे थोड़ा बहुत आप देखो कि गलत तरीके से चढ़ाया जा रहा है। It means कि जो रकबा है, खाता खेसरा है, कुछ ना कुछ एरर कर दिया जा रहा है। एरर करने से क्या होता है कि यहाँ पे जो ओल्ड डॉक्यूमेंट है उससे यहाँ पे न्यू डॉक्यूमेंट में कुछ चेंजेस देखने को मिल रहा है। कुछ चेंजेस देखने को मिल रहा है तो इससे क्या हो रहा है कि करप्शन बढ़ रहे हैं। It means कि आप देखते हो कि दलाल वगैरह बहुत होते हैं, जिनके कारण जो है यहाँ पे करप्शन जो है वो बढ़ते ही जा रहे हैं। साथ ही अगर हम लोग देखें डेटा कलेक्शन जो है उसकी स्टैंडर्ड यहाँ पे बहुत लो है, यानी कि अच्छे तरीके से डेटा को कलेक्ट भी नहीं किया जा रहा है। लिमिटेड कैपेसिटी है एडमिनिस्ट्रेशन का। स्टेक होल्डर्स और एम्प्लॉयज़ की बात करें, स्पेशली जो ग्राउंड लेवल पे है, इनके पास टेक्निकल स्किल नहीं है कि कैसे डिजिटाइज वगैरह करना है। ये भी एक हमारे देश में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। हमारे देश में आप देखो कि ग्रामीण क्षेत्र में ये काम होता है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को वहाँ पे ना मोबाइल सही तरीके से ऑपरेट करने आता है, ना डेस्कटॉप सही तरीके से ऑपरेट करने आता है। तो ये भी एक टेक्निकल स्किल्स की कमी है। साथ ही नॉन यूनिफॉर्मिटी है हमारे स्टेट में। आप देखो लैंड और इसकी मैनेजमेंट जो है वो पूरी तरीके से स्टेट गवर्नमेंट के तहत आती है, लेकिन आप देखो कि हर एक स्टेट में कहीं ना कहीं लैंड को लेकर जो डेटा स्टैंडर्डाइजेशन होना चाहिए वो उस हिसाब का है नहीं, ठीक है। साथ ही आप देखो land coordination, lack of coordination है। बहुत सारे जो नोडल एजेंसीज़ हैं तो कोऑर्डिनेशन की भी कमी है, जो भी लैंड रिकॉर्ड्स में जितने भी यहाँ पे नोडल एजेंसीज़ हैं, चाहे वो रेवेन्यू के हो गए, सर्वे के हो गए, रजिस्ट्रेशन करने वाले के हो गए, तो ये सब अलग ही अलग आप देखो कि एक इनका अलग ही अलग ऑफिस होता है, तो इन दोनों में, इन सब में कोई भी किसी भी तरीके का कोऑर्डिनेशन नहीं दिखेगा। डिजिटल गैप के बारे में कहा जा रहा है, तो जो लैंड रिकॉर्ड का डिजिटाइजेशन हो रहा है, इससे गरीब लोग और जो वल्नरेबल सेक्शंस हैं उनको काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है कि वो अपने टाइटल वगैरह को इस्टेब्लिश करें। साथ ही आप देखो कि डेटा लीक की भी बात होती है कि यहाँ पे अगर हम लोग साइबर सब कुछ डिजिटाइज करते जा रहे हैं, बट जो साइबर थ्रेट हो रहा है, साइबर क्राइम हो रही है, उसको यहाँ पे कंट्रोल करने के लिए हम लोग अभी भी उस हिसाब से हमारे यहाँ ना स्किल्स है, ना यहाँ पे हमारे यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर है। तो एक अलग लेवल पे प्रॉब्लम निकल कर आता है कि हम लोग यहाँ पे लैंड रिकॉर्ड को अगर ऑनलाइन कर देते हैं और उसकी डेटा अगर लीक हो जाती है तो who will be the responsible. तो ये एक सबसे पहली क्वेश्चन अराइज होती है। साथ ही हमारे यहाँ आप देखो कंज्यूमर प्रोफाइलिंग की पोटेंशियल है, इन्फॉर्मेशन यानी कि प्लॉट ऑफ लैंड जो है उसकी साइज़ कितनी है, तो इसमें एवरेज कॉस्ट ऑफ लैंड जो है उसके ओनरशिप के ऊपर जाता है कि आपके पास कितना ज़मीन है उस हिसाब से आपको कॉस्ट देना होता है। साथ ही ट्रस्ट इशू भी है, बहुत सारे आप देखो कि मैलिशियस मैनिपुलेशन भी होता है, यानी कि आप अभी मैं बताई ना कि रजिस्टर टू से जो ऑनलाइन यहाँ पे चढ़ाना है और उसमें क्या है ना कि जानबूझ के लोग जो है यहाँ पे डिजिटल जो लैंड रिकॉर्ड अपडेट कर रहे हैं उसमें वो एरर दिख रहा है, ओके, तो जानबूझ के यहाँ पे मैनिपुलेट किया जा रहा है, तो इसकी भी एक प्रॉब्लम निकल कर आई है। साथ ही अदर इश्यूज़ भी है, यानी कि अगर हम लोग देखें तो जेंडर इंक्लूसिविटी आपको देखने को मिलेगा लैंड रिकॉर्ड मैनेजमेंट में। इम्पैक्ट है जो लगातार जो आप देखो कि लैंड कॉन्फ्लिक्ट्स बढ़ते जा रहे हैं और जो फास्ट इंटरनेट कनेक्टिविटी है वो ग्रामीण क्षेत्र में देखने को नहीं मिलेगा, या फिर शहरी क्षेत्र में भी आप देखो किसी किसी एरिया में प्रॉब्लम होता है। इवन हमारे यहाँ सर्वर नहीं है, तो डेटा सर्वर नहीं है, तो हम लोग इतना ज़्यादा जो ह्यूज रिकॉर्ड है उसको हम लोग कैसे स्टोर करके रखेंगे, ये भी एक प्रॉब्लम वाली बात है। तो ये सारी तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि प्रॉब्लमेटिक थिंग्स है। बट वे फॉरवर्ड में कहा जा रहा है कि हमें यहाँ पे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को एक अच्छा खासा स्किल जो है वो प्रोवाइड करना होगा, ठीक है। साथ ही अडॉप्ट करना होगा और इम्प्लीमेंट करना होगा जो सिक्योरिटी मैनेजमेंट सिस्टम है फॉर सेफ्टी स्टोरिंग जो लैंड रिकॉर्ड डेटा है। और साथ ही साथ अगर हम लोग देखें तो सर्वे करना है और जो लैंड का मैपिंग वगैरह है उसको भी न्यू टेक्नोलॉजीज़ के साथ करना है, जैसे कि न्यू टेक्नोलॉजी तो आ चुके हैं आज के डेट में। देखिए ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी जो है ये one of the best security technology है। ब्लॉकचेन ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसको हम लोग इलेक्शन के टाइम पे यूज़ करते हैं, तो why not we are using in digitization of land record, तो इसको हम लोग कर सकते हैं इस टेक्नोलॉजी को। साथ ही ड्रोन का इस्तेमाल करें जिससे कि सेफ्टी सिक्योरिटी बढ़े रहे। सैटेलाइट इमेज तो लिया ही जा रहा है ड्यूरिंग this सर्वे, तो ये सारा काम किया जाना चाहिए। साथ ही कैपेसिटी भी यहाँ पे बिल्ड करना है अमंग अमंग स्टेट्स में। यहाँ पे आप देखो एक डेडिकेटेड डेटा सेंटर होना चाहिए, हाई स्पीड यहाँ पे प्रोसेसर हो, फाइबर जो ऑप्टिक नेटवर्क है वो भी एक बेस्ट तरीके से स्टेट लेवल पे होना चाहिए। साथ ही सारे जो टेक्सचुअल यहाँ पे डेटा है उसको अपडेट करना होगा।
और अवेयरनेस वगैरह यहाँ पे क्रिएट करने की ज़रूरत है। साथ ही एक यूनिफॉर्म स्टैंडर्ड हो रिकॉर्ड करने के लिए, मेंटेन करने के लिए और जो भी लैंड रिकॉर्ड है उसको अपडेट करने के लिए, तो एक यूनिफॉर्म स्टैंडर्ड भी यहाँ पे कहा जा रहा है। इसके अलावा अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि और क्या-क्या मेजर्स लिए गए हैं जिससे कि हम लोग अपने देश में लैंड रिकॉर्ड को डिजिटाइज करने के लिए ले रहे हैं। तो सबसे पहली बात है कि national generic document registration system है, ये एक in house advance software application है और रजिस्ट्रेशन करने के लिए। साथ ही unique land parcel identification number है, ये क्या है कि एक यूनिक आईडी 14 डिजिट का हर एक प्लॉट ऑफ लैंड को यहाँ पे हमारे देश में दिया जाएगा। साथ ही भू नक्शा है, एक सोल्यूशन है for digital cadastral mapping. Cadastral mapping जो किया जा रहा है उसका एक सोल्यूशन है भू नक्शा। साथ ही सर्वे ऑफ विलेज आबादी और मैपिंग विथ यहाँ पे improvised technology in village area है, स्वामित्व है स्कीम है, जिसका काम है कि यहाँ पे कार्ड दिया जाएगा स्वामित्व स्कीम के तहत। जैसे कि आप लोग आधार कार्ड रखते हो, पैन कार्ड रखते हो, आप प्रॉपर्टी कार्ड भी लेके चलने की ज़रूरत है, ठीक है, जिसमें कि आपके पूरे प्लॉट का मेंशन रहेगा। साथ ही इनिशिएटिव है कि कैसे यहाँ पे हम लोग जो है रिकॉर्ड ऑफ राइट्स को यहाँ पे 22 लैंग्वेज में यहाँ पे करने की बात की जा रही है, जो हमारे संविधान के स्केड्यूल 8 में इसको रिकॉग्नाइज़ किया गया है। साथ ही एफर्ट्स देखते हैं कि स्टेट लेवल का क्या है, तो भूमि एक प्रोजेक्ट है जो कि यहाँ पे सेंटर और स्टेट ऑफ कर्नाटक के द्वारा इसको लाया गया है, जिसमें ये यहाँ पे ये कहा गया कि कर्नाटक स्टेट में कि जो भी यहाँ पे लैंड रिकॉर्ड्स हैं उनके पेपर को डिजिटाइज़ किया जाएगा। साथ ही तेलंगाना की भी धारानी प्रोजेक्ट है जिसमें कि ये कहा गया कि आर ओ आर डेटा को यहाँ पे इंडिविजुअल का जो प्लॉट इमेज है, लैंड प्लॉट इमेज मैप है, उसके साथ यहाँ पे हम लोग जो है इसको इंटीग्रेट करेंगे। तो ये भी बात है यहाँ पे। ओके, सो ये सारे मेजर्स लिए जा रहे हैं, तो इसको ध्यान रखना है। अब ये समझते हैं कि कैसे जो है लैंड ओनरशिप को रिकॉग्नाइज़ किया जाएगा, ये ज़मीन किसकी है। तो सबसे पहले आप समझो कि लैंड ओनरशिप इंडिया में जो है वो रिकॉग्नाइज़ किए जाएंगे कुछ सेट्स ऑफ डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से। तो आर ओ आर के हिसाब से record of rights, it means कि यहाँ पे पूरे डिटेल्स को कैप्चर किया जाएगा कि लैंड होल्डर्स का नाम क्या है, कितने ज़मीन है, प्लॉट एरिया का क्या साइज़ है, क्या नंबर है और रेवेन्यू रेट इसका कितना बनता है। It means कि उस ज़मीन का उनको कितना रसीद लगान पे करना है। साथ ही रजिस्टर्ड सेल डीड होना चाहिए, इससे ये प्रूफ होता है कि प्रॉपर्टी जो है वो एक इंसान से दूसरे इंसान को बेचा गया है, साथ ही टैक्स भी दिया गया है। सर्वे डॉक्यूमेंट की बात करें तो यहाँ पे रिकॉर्ड होता है जो प्रॉपर्टी बाउंड्री है और एरिया है, और प्रूफ करना होता है प्रॉपर्टी को कि जो भी गवर्नमेंट रिकॉर्ड में लिस्टेड है। साथ ही प्रॉपर्टी टैक्स रिसिप्ट है, तो इसको भी ध्यान में लेकर चलना है, ठीक है। तो ये सारे कुछ ऐसे ही यहाँ पे आप देख सकते हो कि अगर यहाँ पे आपका ये चारों चीज़ें हैं तो इससे पता चलता है कि एक इस ज़मीन के जो है मालिक कौन है। Okay, so guys I hope this you like this article, क्योंकि डिजिटाइजेशन ऑफ जो लैंड रिकॉर्ड है ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है। हम लोग पहले भी डिस्कस किए, अभी भी डिस्कस करें और आगे आने वाले दिनों में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो बेटर है कि एक बार रुक कर आप अच्छे से इस अगर इश्यूज़ को समझ जाते, इस टॉपिक को समझ जाते, तो आगे आने वाले दिनों में आपको किसी भी तरीके की प्रॉब्लम नहीं फेस करनी पड़ेगी।
अब आते हैं नेक्स्ट प्रिवेंटिव डिटेंशन, ठीक है। डिटेन कर लेना it means कि मान लीजिए कि कहीं पे भी आप देखते हो कि आ, लड़ाई हो रही है तो पुलिस क्या करती है, उनमें से जो भी लड़ाई करते हैं आक्रोश में रहते हैं उनको डिटेन करके थाना ले जाती है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि प्रिवेंटिव डिटेंशन यानी कि थाना ले जाने से पहले जो यहाँ पे प्रिवेंट किया जाएगा उस तरीके का यहाँ पे बात की जा रहा है। तो अभी क्या है कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये कहा गया कि जो प्रिवेंटिव डिटेंशन है इसको सिर्फ यहाँ पे एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस में ही यूज़ किया जाएगा। देखिए बहुत ही आम है, लेकिन डिटेन करना बहुत ही आम है, बट जो यहाँ पे प्रिवेंटिव डिटेंशन है इसको कुछ ही यहाँ पे एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस है, बस उसी में इसको यूज़ किया जाएगा। हर जगह यहाँ पे जो गुनहगार है उसको बचाने की कोशिश नहीं की जाएगी। तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक ऑर्डर दिया गया जिसमें ये ऑब्जर्व किया गया कि जो प्रिवेंटिव डिटेंशन है ये एक्सेप्शनल पावर होना चाहिए स्टेट का, जो कि एक पर्सनल लिबर्टी को अफेक्ट करता है। किसी भी इंडिविजुअल की जो पर्सनल लिबर्टी है उसको ये अफेक्ट करता है। तो इसलिए यहाँ पे पूरी तरीके से कहा गया है कि ये पावर है स्टेट का। और यहाँ पे एम्प्लॉयड जो लोग हैं उनके लिए भी, साथ ही जो कोर्ट है वो यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो होती है उसको डिस्टिंग्विश करता है, साथ ही पब्लिक डिसऑर्डर को भी। तो प्रिवेंटिव डिस जो डिटेंशन किया जाता है ना, तो ये बाद में भी किया जाता है, but never for the situation before former situation. जैसे आप देखो प्रिवेंटिव डिटेंशन किस केस में किया जाता है, जो आगे आने वाले केस हो रहे हैं, मान लीजिए कि कुछ अभी दंगा फसाद हो गया तो उस केस में यहाँ पे प्रिवेंटिव डिटेंशन किया जाएगा 2022 के केस में, ना कि हम लोग 2020 में जाकर कोई केस उठाएंगे और वहाँ पे किसी को बचाने के लिए हम लोग डिटेन कर लेंगे, तो ऐसा नहीं कर सकते। जो बेंच है उन्होंने यहाँ पे Ashok Kumar versus Delhi administration case के हिसाब से यहाँ पे कहा है कि, और ये ऑब्जेक्टिव है कि किसी भी इंसान को पनिश नहीं करना है, यानी कि कुछ भी करने के लिए पनिश नहीं करना है, बट इंटरसेप्ट करना है, यानी कि उन्होंने यहाँ पे क्या किया और उनको वो काम करने से रोकना है, ठीक है। तो चलिए ये सब तो किताबी बातें हो गई। अब पहले हम लोग समझते हैं कि प्रिवेंटिव डिटेंशन कहने का क्या मतलब है। देखिए जब भी कोई इंसान को थाना अध्यक्ष या फिर जो दरोगा वगैरह होते हैं वो अगर पकड़ के ले गए, डिटेन कर लिए, तो रीजनेबल एप्रीहेंशन होना चाहिए। It means कि एक रीज़न होना चाहिए कि आप उसको क्यों पकड़ के ले जा रहे हैं, ठीक है। क्या उसने ऐसा काम किया है या फिर कुछ भी डेंजर है पब्लिक ऑर्डर के लिए, सिक्योरिटी के लिए, ठीक है, तब उसको पकड़ के ले जा रहे हैं। तो जो पर्सन है उनको कस्टडी में रखा जाता है, उनको यहाँ पे ट्रायल वगैरह नहीं दिया जाता, बस उनको पकड़ के कस्टडी में रख लिया जाता है, ठीक है। तो ये भी एक बात है। साथ ही अगर हम लोग देखें तो कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा यहाँ पे प्रोटेक्शन भी दिया गया है। It means कि आप देखो कि आर्टिकल 22 क्लॉज 1 है और आर्टिकल 22 क्लॉज 2 है, जिसमें कि यहाँ पे प्रोटेक्शन दिया गया है किसको, तो जो भी यहाँ पे लोग अरेस्ट होते हैं या फिर जिनको यहाँ पे डिटेन किया जाता है वैसे लोगों को यहाँ पे प्रोटेक्शन भी दिया गया है, ठीक है। ये जो प्रोटेक्शन है ये अभी अवेलेबल नहीं है वैसे लोगों को जो कि अरेस्ट किया गया या फिर डिटेन किया गया है प्रिवेंटिव डिटेंशन के तहत। तो ये भी ध्यान रखना है कि जो आर्टिकल आपका 22 सब क्लॉज 3 है उसके तहत यहाँ पे प्रोटेक्शन जो है ये प्रोवाइड नहीं किया गया है। प्रोटेक्शन जो प्रोवाइड किया जाता है वो सिर्फ आपका 22 सब क्लॉज वन और सब क्लॉज सेकेंड में है। मल्टीपल लॉज है, जैसे कि आप देखते हो कि एन डी पी एस है, अनलॉफुल एक्टिविटीज़ एक्ट है, तो ये सब के तहत जो है लोगों को पकड़ लिया जाता है, तो उसके तहत भी यहाँ पे परमिट किया गया कि ठीक है बचाने के लिए यहाँ पे प्रिवेंटिव डिटेंशन दे सकते हैं। एक एन सी आर बी का जो है रिपोर्ट भी है, यानी कि जो क्राइम किया जाता है हमारे देश में 2021 का एक रिपोर्ट है, उसमें ये बताया गया कि 1.1 लाख जो पीपल है ना उनको यहाँ पे प्रिवेंटिव डिटेंशन के तहत 2021 में रखा गया, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। It means कि आप समझो शक की निगाह में, सस्पिशियस की निगाह में आप किसी को पकड़ के ले आते हो, मे बी वो बेगुनाह हो सकता है, मे बी उसमें उसकी कोई पार्टिसिपेशन नहीं हो सकती हो, नहीं होगी, लेकिन फिर भी यहाँ पे थाना वाले उसको पकड़ के ले आते हैं। तो उससे क्या होता है ना कि उनका ट्रायल भी नहीं किया जाता, उससे नेगेटिविटी बढ़ती है, उससे लोगों का ट्रस्ट डेफिसिट होता है, साथ ही उससे आप लोग देखो कि एक अलग तरीके की परेशानी निकल कर आती है। तो वैसे आप लोग देख सकते हो कि हमारे यहाँ पे, हमारे देश में पुलिसों के द्वारा यहाँ पे कितने सारे लोगों को डिटेन कर लिया गया है, तो ये भी एक कहा गया है, ठीक है। साथ ही आप देखो कि डिटेन किया गया तो यहाँ पे प्रिवेंटिव डिटेंशन भी कहा जा रहा है कि हमारे देश में बहुत ज़्यादा है, लोगों को बचाया जाता है। आप देखते हो कि जो हाई फाई प्रोफाइल होते हैं या फिर कोई पहुँच वाले भी होते हैं, अगर उनके घर में से किसी को उठा लिया जाता है थाना अध्यक्ष या फिर दरोगा के द्वारा, तो तुरंत से फ़ोन आ जाएगा और फ़ोन आता है तो उनको यहाँ पे प्रिवेंटिव डिटेंशन करना पड़ता है। तो ये भी आप लोग देख सकते हो। साथ ही सी आर पी सी की अगर बात करें तो यहाँ पे भी आपका सेक्शन 151 है, तो 151 अगर हम लोग यहाँ पे कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर में देखें तो पुलिस को यहाँ पे एम्पावर किया गया है कि आप प्रिवेंटिव अरेस्ट कर सकते हैं। अगर यहाँ पे ऐसा आपको लग रहा है कि किसी भी तरीके का ये इंसान कॉग्निजेबल ऑफेंस करने वाला है, कॉग्निजेबल ऑफेंस ऐसा ऑफेंस होता है जिसमें कि बिना वारंट इशू किए हुए पुलिस के जो लोग होते हैं वो यहाँ पे लोगों को अरेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखनी है। साथ ही अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि क्या क्या इशू एसोसिएटेड है प्रिवेंटिव डिटेंशन से। तो सबसे पहले आप देखो कि जो प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉज है वो यहाँ पे हाईली एडमिनिस्ट्रेटिव होता है और यहाँ पे जो जुडिशियल इंटरफेरेंस है उसका यहाँ पे रोक हो जाता है कि स्ट्रिक्ट यहाँ पे रेस्ट्रिक्ट यहाँ पे बन जाता है कि हाँ जुडिशरी यहाँ पे इन्वॉल्व नहीं हो पाते प्रिवेंटिव डिटेंशन में, फाइन। साथ ही इससे आप देखोगे कुछ लोगों की जो फंडामेंटल राइट्स है अंडर पार्ट थर्ड वो यहाँ पे वायलेट होती है। तो अगर हम लोग प्रिवेंटिव डिटेंशन देखें जो कि फंडामेंटल राइट में ही दिया गया है आर्टिकल 21 में, तो आर्टिकल 21 कहता है कि right to right of life और लिबर्टी है। और 19 अगर हम लोग देखें तो कहा जाता है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच है, लोगों को अपना जो एक्सप्रेशन है वो यहाँ पे व्यक्त करने का आधार है, स्पीच भी देने का अधिकार है। साथ ही 14 देखें राइट टू इक्वालिटी, ये सब यहाँ पे आप देखो कि ग्रेट एक्सटेंट में अगर कोई अरेस्ट हो जाता तो ये सब यहाँ पे धरी की धरी रह जाती है। साथ ही अगर आप मिसयूज़ देख सकते हो तो मिसयूज़ भी होता है प्रिवेंटिव डिटेंशन का, तो वो भी आज के डेट में आप देखो बढ़ते ही जा रहा है, लोग अपने पावर का इस्तेमाल कर रहे हैं।
साथ ही अगर हम लोग देखें ब्लॉक बैकलॉग्स का, तो पेंडिंग केसेस भी जो है ओवरबर्डन होते जा रही है कोर्ट को। It means कि इस तरीके का बिना ट्रायल किए लोगों को जो पकड़ के ले ले आया जाता है और थाना के हाजत में बंद कर दिया जाता है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है कि ओवरबर्डन हो रहा है, केसेस जो है वो बढ़ते ही जा रहे हैं। साथ ही एडवाइजरी बोर्ड भी है, तो जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो यहाँ पे आप देखो संविधान के द्वारा तो सेट कर दिया गया कि हाँ यहाँ पे जो मेंबर्स होंगे एडवाइजरी बोर्ड के उनके लिए, तो ये आर्टिकल 22 में ही दिया गया है। साथ ही अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे जो डिटेनी है, ठीक है, जिनको पकड़ के ले गया गया वो विक्टिम हो जाते हैं। आप देखो किसी को भी मोहल्ले में अगर एक बार भी किसी पुलिस वाले आए और किसी को पकड़ के अगर थाना ले गए, चाहे उनकी गलती हो या नहीं हो, उनकी इमेज पे तो दाग लग ही जाता है। तो ये एक प्रॉब्लम है कि जो डिटेनी है जिनको आप पकड़ के ले जा ले जा रहे हो उसकी कोई भी यहाँ पे गलती नहीं है, ये भी होता है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ पे वे फॉरवर्ड में कहा जा रहा है कि सबसे पहले लीगल रिप्रेजेंटेटिव तो होना चाहिए। जो डिटेनी है उनको यहाँ पे प्रोवाइड करना है right to consult represented by a lawyer lawyer of his choice at any stage. It means कि आप देखो कि ये बात सच है कि अगर आपके ऊपर कोई भी केस चलता है तो आप एकदम स्वतंत्र हो कि इस देश में कोई भी बड़े से बड़े लॉयर को आप हायर कर सकते हो और यहाँ पे अपना जो है जो भी आप पे इल्ज़ाम लगा है उसको हटा सकते हो। एडवाइजरी बोर्ड की अगर बात करें, ये बनाया गया है तो इसको यहाँ पे सिर्फ इसमें सिर्फ सिटिंग जज होंगे हाई कोर्ट के, जो कि मेनली यहाँ पे इंश्योर करेंगे स्पीडी ट्रायल। It means कि जो भी ऐसे केस जिसको कि जल्दी से जल्दी निपटाया जा सकता है वो यहाँ पे निपटेगा, इफेक्टिव और फेयर डिसीजन यहाँ पे दिया जाएगा। टाइम फ्रेम की बात करें तो जो डिटेंशन है उसको यहाँ पे इफेक्टिव बनाया जाएगा ओनली आफ्टर अप्रूवल, यानी कि एडवाइजरी बोर्ड के द्वारा यहाँ पे अप्रूवल दिया जाएगा तभी इसको जो है आप देखो कि इफेक्टिव बनाया जाएगा। इंडिपेंडेंट बॉडी की बात करें जो जो तो जो एक कमीशन है ना उसको यहाँ पे फॉर्म करने की ज़रूरत है to inquire into allegation of misuse of preventive detention. तो जो प्रिवेंटिव डिटेंशन के लिए यहाँ पे मिसयूज़ कर रहे हैं लोग, जो है यहाँ पे क्राइम की है लेकिन फिर भी उनको बचाया जा रहा है जस्ट because of rich, और ये कह सकते हैं, ठीक है। तो फिर भी हम लोग को इस तरीके से नहीं, हम लोग को एक इंडिपेंडेंट बॉडी जैसा काम करने की ज़रूरत है और टाइम फ्रेम में काम करने की ज़रूरत है। साथ ही यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल सेफ गार्ड तो प्रोवाइड किया गया है आर्टिकल 21 में, जो कि राइट ऑफ लाइफ की बात करती है। आर्टिकल 22 में, जिसमें कि यहाँ पे अगर कोई गलत तरीके से अरेस्ट हो जाते हैं या फिर गलत तरीके से डिटेन हो जाते हैं तो उनके लिए यहाँ पे सेफ गार्ड प्रोवाइड किया गया है अंडर आर्टिकल 22। फाइन, तो ये सारी बातें हैं यहाँ पे। लेकिन एक सुप्रीम कोर्ट की केस देख लेते हैं कि प्रिवेंटिव डिटेंशन के ऊपर कब कब कहाँ कहाँ केस चला। सबसे पहले A K Gopalan versus state of Madras है, तो कोर्ट के द्वारा एक ग्रीन फ्लैग दिया गया है प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट को, क्योंकि आज के डेट में आप देखो कि यहाँ पे आर्टिकल 22 सब क्लॉज फाइव है। उसके बाद Sibban Lal versus state of UP है, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा ये कहा गया कि जो कोर्ट रूम है वो यहाँ पे कॉम्पिटेंट ही नहीं है कि क्या इस केस की रियलिटी है उसको बताएं। साथ ही Shambhunath Shankar versus state of West Bengal है, इसमें भी यही कहा गया कि sometimes it is necessary state के लिए कि वो एक्सट्रीम स्टेप्स ले जिससे कि जो कंट्री की सिक्योरिटी है उसको मेंटेन किया जाए। अब कौन कौन सी कानून है जो कि यहाँ पे प्रिवेंटिव डिटेंशन जो है वो इंडिया में प्रोवाइड करते हैं। तो फर्स्ट प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट है जो कि 1950 में बनाया गया और ये पास किया गया जिससे कि जो भी यहाँ पे आप देखो कि एंटी नेशनल एलिमेंट्स वगैरह हैं तो उसको प्रिवेंट किया जाए। और साथ ही साथ आप देखो मेंटेनेंस की भी बात की जाती है इंटरनेशनल सिक्योरिटी जो एक्ट है उसके लिए। और उसके बाद आप देखो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू जो है यहाँ पे इसको हटा दिया गया। It means कि जो मेंटेनेंस ऑफ इंटरनल सिक्योरिटी है इसको यहाँ से रिमूव कर दिया गया। Then यहाँ पे आप देखो कि foreign exchange and prevention of smuggling activities act है 1974 का, जिसमें कि यहाँ पे प्रिवेंटिव डिटेंशन की बात की गई कि कैसे हम लोग फॉरेन एक्सचेंज जो करते हैं उसको मेंटेन कर सके और साथ ही इम्प्रूव भी कर सके। उसके अलावा टाडा बनाया गया। It means कि जो टेररिस्ट और डिसरप्टिव एक्टिविटीज़ हैं तो उसको रोकने के लिए। और यहाँ पे आप देखो मोस्ट पावरफुल और रेस्ट्रिक्टिव लॉज वगैरह रखा गया। साथ ही प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म एक्ट यानी कि पोटा भी यहाँ पे लाया गया। और ये टाडा जैसे ही था कि किसी को यहाँ पे आर्म्स वगैरह जो नॉर्मल मैन है, कॉमन मैन है, उनको आर्म्स वगैरह रखने का अधिकार नहीं है। ओके, साथ ही आप देखो कि कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन भी है। हम लोग आर्टिकल 22 तो देख लिए, लेकिन इसके सब क्लॉज भी देख लेते हैं। तो आर्टिकल 22 का 1 है जिसमें ये कहा जाता है कि कोई भी लोग को यहाँ पे बिना ये बताए हुए कि आपको क्यों अरेस्ट किया जा रहा है उनको अरेस्ट नहीं करना है। ठीक है। सेकंड यहाँ पे क्लॉज है कि हर एक पर्सन जो कि अरेस्ट हो गए, डिटेन हो गए कस्टडी में, तो उनको मजिस्ट्रेट के सामने जो है वो प्रोड्यूस करना है विद इन 24 आवर्स। फाइन। 22 के 3 में है कि यहाँ पे आप तो क्लॉज जो देख चुके हो वो लोगों पे अप्लाई नहीं होगा जिनको कि यहाँ पे जो भी कानून दिया गया है उसके बेसिस में अगर उनको डिटेन किया जाता है तो। फोर्थ क्लॉज कहा जा रहा है कि no person can be detain more than a period of 3 months. It means कि अगर पकड़ लिया है, ट्रायल वगैरह नहीं हुआ है, तो करवाओ, सच्चाई बाहर निकाल के लाओ कि वही पर्सन उस जो केस हुआ है उसमें इंक्लूड है कि नहीं। साथ ही 22 सब क्लॉज 7 बी है, यहाँ पे क्या है कि एक पर्सन जो है वो प्रिवेंटली डिटेन कर सकते हैं उनको हम लोग more than 3 years without opinion of an advisory board, तो ये भी कहा जा रहा है। साथ ही मैक्सिमम पीरियड इस तरीके के डिटेंशन का आप देखो तो यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा हो ही सकता है। और सर्कमस्टांसेस, क्लासेस ऑफ पर्सन और क्लासेस ऑफ केसेस अगर देखें तो ये भी उतना है जितना कि लॉ को, लॉ ने कानून में अप्लाई किया गया है। फाइन, तो ये सारी बातें हैं। ग्राउंड फॉर प्रिवेंटिव डिटेंशन, आप देखो कि प्रिवेंटिव बचाव में यहाँ पे डिटेन, डिटेन अगर कर लिया गया तो उसमें बचाने के लिए क्या क्या ग्राउंड दिया गया। सबसे पहले किसी भी राज्य को सिक्योर करना है, फॉरेन अफेयर्स जो है हमारे सिक्योरिटी का वो यहाँ पे मेंटेन रहना है, पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करना है और सप्लाई और जो यहाँ पे एसेंशियल सर्विस है, डिफेंस है, उसको भी मेंटेन करना है। फाइन।
So guys this is another next topic preventive detention. तो आर्टिकल 22 जो फंडामेंटल राइट्स है उसको डील uh, एक बार जो है uh, पढ़ लीजिएगा, गो थ्रू हो लीजिएगा, उससे आपकी यहाँ पे तो हम लोग यहाँ पे पढ़ ही लिए, तो इससे आपका एक अच्छा खासा पकड़ बन जाएगा इस टॉपिक के तहत। अब देखते हैं कौन कौन सी न्यूज़ है जो, जो कि शॉर्ट्स में है। तो यहाँ पे गवर्नर है और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है। रिसेंटली केरल गवर्नमेंट जो है, गवर्नर उन की उनको यहाँ पे आप देखो कि उन्होंने कहा है कि उनको पोस्ट से हटा दिया जाएगा, ठीक है। मिनिस्टर्स को यहाँ पे पोस्ट से हटा दिया जाएगा अगर वो यहाँ पे उनकी ऑफिस को की डिग्निटी को कम करते रहेंगे। देखिए आर्टिकल 164 है कॉन्स्टिट्यूशन का, जिसमें कि चीफ मिनिस्टर को ये कहा गया है, जो गवर्नर के द्वारा जो है यहाँ पे चीफ मिनिस्टर अपॉइंट होकर आएंगे, ये आर्टिकल 164 में कहा गया है। अदर मेंबर जो होंगे वो भी यहाँ पे गवर्नर से ही अपॉइंट होकर आएंगे, लेकिन यहाँ पे चीफ मिनिस्टर का एडवाइस लेना होगा। तो चीफ मिनिस्टर हो गए, मिनिस्टर हो गए, ये यहाँ पे ऑफिस होल्ड करेंगे during the pleasure of governor, okay. तो ये भी रखा गया है कि उनका पाँच साल तो कहा जाता है, बट अगर जब तक गवर्नर खुश है तब तक वो ऑफिस में कायम रहेंगे, ये भी है। साथ ही अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे जो गवर्नर की इंस्टेंस है चीफ मिनिस्टर को डिसमिस करने का, but those were related to the constitutional situation, सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल सिचुएशन से ही रिलेटेड होना चाहिए, ये भी एक क्लॉज यहाँ पे ऐड ऑन किया गया, फाइन। साथ ही अगर हम लोग देखें कि और क्या क्या बातें की जा रही हैं, तो एक केस है महावीर प्रसाद वर्सेस प्रफुल्ला चंद्रा, यहाँ पे गवर्नर की प्लेजर है, वो भी आर्टिकल 164 के तहत। साथ ही साथ अगर हम लोग देखें Shamsher Singh versus state of Punjab है, Nabam Rabia versus deputy speaker and others है। तो ये सारे कुछ केस हैं जो कि आप लिख सकते हो यहाँ पे, not a big deal. Next आते हैं सेंटर को नोटिफाई किया गया, सेंटर ने नोटिफाई किया गया नहीं है यहाँ पे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अमेंडमेंट रूल्स। तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और जो ऑनलाइन यहाँ पे जितने कंटेंट है उनको यहाँ पे रेगुलेट करने के लिए यहाँ पे काम किया जा रहा है। तो चलिए ये भी बेटर है कि सेंटर के द्वारा बनाया गया है। क्यों नीड पड़ा IT rules का? तो सबसे पहले आप देखो कि सोशल मीडिया कंपनीज़ के द्वारा जो सेल्फ रेगुलेशन का फंडा है वो यहाँ पे फेल हो गया। सेकंड है कि मैलिशियस जो पोस्ट वगैरह है वो स्प्रेड ही कर रहा है। आप देखते हो सोशल मीडिया के द्वारा जो है फेक न्यूज़ बहुत ज़्यादा सर्कुलेट होते हैं और उसी पे लोग जो है कई बार एक्शन भी ले लेते हैं, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। साथ ही lack of robust complain mechanism है, एक अच्छा कंप्लेन यहाँ पे मैकेनिज्म भी नहीं है कि कैसे यहाँ पे कंप्लेन करें। साथ ही आप देखो परसिस्टेंट राइज भी हो रहा है, यानी कि जिस तरीके से र्यूमर्स फेक न्यूज़ बढ़ते जा रहे हैं, तो ये भी एक कॉज ऑफ कंसर्न है, ओके। साइकोलॉजिकल टेस्ट अगर बात करें जो डेथ रो कॉन्विक्ट है, तो ये भी एक अलग ही है। और उसके बाद ग्रीवियंस रिड्रेसल इंडेक्स है, this is again important. सबसे पहले याद रखना है कि ये इंडेक्स किसके द्वारा यहाँ पे लाया गया है, साथ ही इस इंडेक्स में किसने टॉप किया है। तो इंडेक्स को यहाँ पे पब्लिश किया गया है department of administrative reforms and public grievances.
जो कि हर मंथ किया जाएगा। इसमें आपकी मिनिस्टर्स डिपार्टमेंट और जो ऑटोनोमस बॉडी है उनको रैंक किया जाता है। Fine. Unique identification authority of India है यू आई डी I, जिन्होंने आपके आधार कार्ड को बनाया है, वो इस इंडेक्स में ग्रीवियंस रिड्रेसल इंडेक्स में टॉप किए। ग्रीवियंस रिड्रेसल कहने का मतलब है कि आपको अगर परेशानी है, जैसे कि आधार कार्ड बना तो काफ़ी लोगों के नाम में मिस्टेक्स रहा, साथ ही एड्रेस में भी मिस्टेक रहा, तो ये लोग सुने, ठीक है, कौन आपकी परेशानी को, जनता की परेशानी को सुनते हैं और उसको करेक्ट भी करते हैं। तो यहाँ पे ग्रीवियंस रिड्रेसल इंडेक्स जो है वो यहाँ पे आपका देखने को मिला कि हाँ U I D A I जो है वो इसमें टॉप कर गए। फाइन। तो गाइस यहाँ पे हमारी POLITY कंप्लीट हो गई है। इसी तरीके से हम लोग फास्ट तरीके से यहाँ पे ये भी मैगजीन कंप्लीट करेंगे और प्रीवियस मैगजीन भी कंप्लीट करेंगे। Fine. So guys this is all for today. I hope you like this video. अगर आप लोग इसी तरीके से Vision Ias की मंथली मैगजीन को की डिस्कशन सुनना चाहते हो तो हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो। आज के लिए बस इतनी, मिलती हूँ कल इसी टाइम पे, तब तक के लिए thank you. Hey guys, welcome to Resource Point. आज अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Vision Ias की करंट अफेयर्स जो कि हमारी अक्टूबर मंथ की है। तो काफ़ी टॉपिक हमारी यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। आज स्टार्ट करने वाले हैं इंटरनेशनल रिलेशंस। इंटरनेशनल रिलेशन में पहली टॉपिक हम लोग देखेंगे Indus water treaty, and then यहाँ पे हम लोग देखेंगे इंडिया अफ्रीका डिफेंस रिलेशन कि हमारा अफ्रीका के साथ किस तरीके का डिफेंस रिलेशन है। तो यहाँ पे आप लोग को इसके बारे में डिटेल में पता चलेगा। Then United nation की पीस कीपिंग मिशन के बारे में हम लोग समझेंगे, which is one, uh, one of the important topic जो कि इससे रिलेटेड प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन बना है। And again financial action task force फिर से न्यूज़ में है, तो इसके बारे में एक बार डिस्कस कर लेंगे कि ये एक्शन फोर्स एफ ए टी एफ के बारे में न्यूज़ में क्यों है ये समझना ज़रूरी है। एंड येस, इस, इस बार इंटरपोल मुझे लगता है कि पूरे मंथ काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था, तो इसे हम लोग समझेंगे कि इस आर्टिकल के बारे में, इंटरपोल के बारे में ईच एंड एवरी पॉइंट्स फिर से आपकी रिवाइज हो जाएगी। ओके, साथ ही, अ, सिर्फ नॉर्ड ईस्ट टीम है, अ, यहाँ पे न्यूज़ में, तो ये भी हम लोग देखेंगे कि इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग फर्स्ट आर्टिकल के साथ जो कि है इंडस वाटर ट्रीटी, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, एक ट्रीटी है और काफ़ी लंबे समय से आप लोग इसको पढ़ते हुए भी आ रहे हैं। तो चलिए एक बार रिवाइज़ कर लेंगे और क्यों अभी न्यूज़ में है ये भी समझेंगे। वर्ल्ड बैंक के द्वारा एक न्यूट्रल एक्सपर्ट, अ, यहाँ पे अपॉइंट किया गया और कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के चेयरमैन भी। It means कि जो किशन गंगा और जो यहाँ पे Ratle hydro electric power plants है उसके लिए आर्बिट्रेशन कोर्ट में चेयरमैन और एक न्यूट्रल एक्सपर्ट को यहाँ पे अपॉइंट किया गया है, वो भी वर्ल्ड बैंक के द्वारा। तो एक, अ, यहाँ पे देख सकते हैं कि एक न्यू स्टेप लिया गया है, that's why ये टॉपिक न्यूज़ में है। तो सबसे पहले समझते हैं कि ये जो अपॉइंटमेंट्स है ये इंडस वाटर ट्रीटी के अंदर आता है, जो कि कुछ डिस्प्यूट्स जो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में है उसको रिजॉल्व करने के लिए। तो ये जो ट्रीटी है हमारा इंडस वाटर ट्रीटी, जो कि एक इंडस रिवर के ऊपर है, तो इंडस रिवर जो कि आप लोग देख सकते हो, एक सेकेंड सी, यहाँ पे ये किशन गंगा डैम है, ठीक है, और ये रतले डैम है। तो किशन गंगा और रतले यहाँ पे हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट बनाया जा रहा है, जिसको लेकर ये न्यूज़ में है। तो इंडस की अगर हम लोग बात करें तो ये एक रिवर है जो कि आप लोग देख सकते हो, इसकी इस तरीके से यहाँ पे चलते हुए यहाँ पे ये सडन डंप होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि इसकी इंडस है, यहाँ पे इसकी जो ट्रिब्यूटरीज है वो झेलम, चेनाब, रावी, बीस और सतलज है। लेकिन अगर हम लोग बात करें किशन गंगा हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट की, तो एक्चुअली ये किशन गंगा और जो नीलम है ये इसके ऊपर आपको लोकेटेड देखने को मिलेगा। और ये जो ट्रिब्यूटरी है नीलम, ये किसकी यहाँ पे ट्रिब्यूटरी है, तो झेलम की, और इसको इनॉग्रेट किया गया था 2018 में। वहीं अगर रातले यहाँ पे हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट के बारे में बात करें तो ये कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है चेनाब रिवर पे। तो झेलम में किशन गंगा है और चेनाब में यहाँ पे रातले डैम है। साथ ही अगर देखिए वर्ल्ड बैंक, तो वर्ल्ड बैंक यहाँ पे इस प्रोजेक्ट को फाइनेंस नहीं कर रही है। कई बार ऐसा लगता है कि ये जो यहाँ पे ये दोनों प्रोजेक्ट है, इन दोनों प्रोजेक्ट को यहाँ पे फाइनेंस किया जा रहा है किसके द्वारा, तो रातले और सॉरी वर्ल्ड बैंक के द्वारा। तो वर्ल्ड बैंक इसको जो है फाइनेंस नहीं कर रही है, ये भी ध्यान रखना है। उसके अलावा अगर हम लोग देखें तो पाकिस्तान जो है वर्ल्ड बैंक से ये पूछा गया कि to facilitate the establishment of court of arbitration, जिससे कि जो भी कंसर्न है इन दोनों हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट को लेकर तो वो रिजॉल्व हो सके, ठीक है। पाकिस्तान ने पूछा। While India had asked for the appointment of, यानी कि न्यूट्रल एक्सपर्ट के बारे में यहाँ पे इंडिया से पूछा गया, इंडिया ने पूछा, ठीक है, सिमिलर कंसर्न को लेकर। आइए अब समझते हैं इस ट्रीटी के बारे में, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। 1960 में ये ट्रीटी आया है। तो दोनों कंट्री जो है वो डिपेंडेंट है इंडस वाटर में, और इंडस वाटर की जैसे कि ट्रिब्यूटरी आपने देखा तो उसी के ऊपर ये डिपेंडेंट से डिपेंडेंट है। सो that's why यहाँ पे हम लोग जो है फाइनली ये ट्रीटी निकल कर आए। तो 1951 में क्या हुआ कि वर्ल्ड बैंक के द्वारा ये ऑफ़र किया गया कि मेडिएट करना, क्योंकि वाटर शेयरिंग जो डिस्प्यूट है ये काफ़ी लंबे समय से चलते आ रहा था। यानी कि आफ्टर आप देखो पार्टीशन, जब इंडिया पाकिस्तान अलग हो गए तो उसके बाद ये पानी का भी पार्टीशन को लेकर काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूट अराइज हो चुके थे। तो उसको रिजॉल्व करने के लिए यहाँ पे वर्ल्ड बैंक आए और वर्ल्ड बैंक के द्वारा मीडिएट किया गया वाटर शेयरिंग डिस्प्यूट। तो फाइनली यहाँ पे आप देखो नौ साल इस पर बातें चला और नौ साल के बाद एक कंक्लूजन निकला कि एक एग्रीमेंट जो है वो यहाँ पे निकल कर आया दोनों कंट्री के बीच में, जो कि यहाँ पे इंडस वाटर ट्रीटी को साइन किया। और इंडस वाटर ट्रीटी में क्या हुआ कि जो राइट और जो ऑब्लिगेशन है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में उसको डीलिमिट कर दिया गया for the use of water जो कि इंडस रिवर का है। इंडिया पाकि, इन, इंडिया पाकिस्तान और जो वर्ल्ड बैंक है वो इस ट्रीटी के सिग्नेटरीज हैं। तो अगर हम लोग इंडस की बात करें तो ये ओरिजिनेट तो होता है तिब्बत से, और चाइना को तिब्बत से ओरिजिनेट तो होता है लेकिन फिर भी चाइना को इस ट्रीटी से बाहर रखा गया है। वर्ल्ड बैंक यहाँ पे थर्ड पार्टी गारंटर के द्वारा यहाँ पे काम करता है। तो बेसिकली ये ट्रीटी किसके बीच में है, इंडिया पाकिस्तान के बीच में है। और यहाँ पे सलाह मशवरा या फिर आप कह सकते हो कि वाटर की शेयरिंग को यहाँ पे डिस्कस करने के लिए वर्ल्ड बैंक है, ठीक है। तो शेयरिंग ऑफ वाटर अगर हम लोग देखें तो ईस्टर्न जो वाटर है और वेस्टर्न वाटर है, ईस्टर्न वाटर जितना भी है यानी कि India was located to sorry India was located to India for unrestricted use. It it means आप देखो कि ईस्टर्न रिवर जो भी है वहाँ पे अनरेस्ट्रिक्टेड यूज़ यहाँ पे अलॉट किया गया कि जितना पानी का इस्तेमाल करना है कर लो। वेस्टर्न रिवर में अगर हम लोग देखें तो जो इंडस, झेलम और चेनाब का जो यहाँ पे वाटर है वो एलोकेट किया गया पाकिस्तान को। मैप में भी देख लीजिए, ये जो ब्लैक कलर की ये बॉर्डर है ये आपका इंडिया का बॉर्डर है, ठीक है। यहाँ पे हो गया पाकिस्तान। तो जो ईस्ट साइड में है जैसे रावी, बीस, सतलज, ठीक है, और यहाँ पे है आपका झेलम, चेनाब और इंडस, ये तीनों वेस्टर्न रिवर है, तो वेस्टर्न रिवर आ गया पाकिस्तान के तहत, ओके। साथ ही अगर हम लोग देखें, अब अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया को ये परमिट किया गया है कि आप सर्टेन जो एग्रीकल्चर यूजेस है वो कर सकते हैं। It means कि खेती के लिए जो पानी को यूज़ करना है उसके लिए कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे रन ऑफ द रिवर जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है, it means कि जिस जगह से रिवर का पानी बहते जा रहा है उस जगह पे आप हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बना लीजिए। और यहाँ पे लिमिटेड स्टोरेज रखना है। It means up to आप देखो 3.6 मिलियन एकड़ फीट तक यहाँ पे आपको जो है वाटर का स्टोरेज रखना भी है एज़ पर क्राइटेरिया जो कि यहाँ पे इस ट्रीटी में आपका डिफाइन किया गया, तो वो सब चीज़ भी यहाँ पे मेंटेन करते हुए चलना है। पाकिस्तान की बात करें तो एक्चुअली पाकिस्तान के द्वारा यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्शन रेज़ किया गया है कि इस तरीके का जो प्रोजेक्ट यहाँ पे इंडिया के द्वारा बनाया जा रहा है। तो ये दोनों जो प्रोजेक्ट है, एक तो झेलम रिवर पे और एक आपका जो है यहाँ पे जो चेनाब रिवर है उसमें बनाया जा रहा है। लेकिन पाकिस्तान जो है यहाँ पे ऑब्जेक्शन रेज कर रहा है इसको लेकर किस तरीके का जो प्रोजेक्ट यहाँ पे इंडिया के द्वारा बनाया जा रहा है। तो अगर वो इस स्पेसिफिकेशन के साथ अगर कंप्लाई नहीं करते, जैसे ट्रीटी की जो कुछ भी रूल्स रेगुलेशन है ना, तो उसको यहाँ पे फॉलो करना है। तो अगर फॉलो नहीं कर कर रहे हैं तो उसमें यहाँ पे पाकिस्तान आगे निकल कर आया। साथ ही आप देखो मेनली पाकिस्तान जो है वो यहाँ पे ऑब्जेक्ट कर रहा है इंडियन का प्रोजेक्ट जो कि यहाँ पे वाटर को यूटिलाइजेशन का है। वेस्टर्न रिवर से जो है वो वाटर की यूटिलाइजेशन क्यों कर रहे हैं, जबकि उनको यहाँ पे पावर है ईस्टर्न रिवर का। फाइन, एग्जाम्पल आप देख सकते हो जैसे कि यहाँ पे सलाम आ, सलाल जो डैम प्रोजेक्ट है, बगलीहार जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है, और शाखुर आ, ये है आपका शाहपुर कांडी डैम है। साथ ही यहाँ पे आपका मल्टीपर्पज़ अगर हम लोग देखें प्रोजेक्ट भी है। तो ये सब अगर आप देखोगे या फिर रावी बेस लिंक है, तो ये सब आप एग्जाम्पल देख सकते हो। ये सारे उसके बाद यहाँ पे आप देखो परमानेंट इंडस कमीशन है, तो कमिश्नर्स जो है वो दोनों कंट्रीज़ के द्वारा यहाँ पे अपॉइंट होते हैं जो कि इस तरीके की ट्रीटी में जो है कोऑपरेट करते हैं, ठीक है। और जो भी इंफॉर्मेशन है वो यहाँ से एक्सचेंज होता है। It means कि कैसे पानी को यूज़ करना है, किस तरीके से यहाँ पे पानी की जो प्रॉब्लम है उसको आगे यहाँ पे रिजॉल्व करते हुए चलना है। तो परमानेंट इंडस कमीशंस जो है उनको यहाँ पे ज़रूरत है कि एक साल में एक बार तो आप मीटिंग कीजिए, अल्टरनेटिवली It means कि ऑल्टरनेट करके एक अगर एक ईयर में जैसे कि 2022 में अगर इंडिया में मीटिंग किया है तो next year it should be in Pakistan. Then ये जो ट्रीटी है इसमें three tier dispute resolution mechanism है। It means कि आप देखो कि थ्री टीयर है, इस तरीके से आप समझ सकते हो कि फर्स्ट टीयर है, एक बार आप समझो कि नीचे कहीं किसी कोर्ट में यहाँ पे अगर सुना जाएगा, इससे नहीं संतुष्ट है तो फिर सेकंड टीयर में इससे ऊपर जाएंगे, फिर थर्ड टीयर में, इस तरीके से यहाँ पे आपका थ्री टीयर में डिस्प्यूट को रिजॉल्व किया जाएगा। तो ये यहाँ पे आपका फंडा है। नेक्स्ट अगर हम लोग देखें तो इंडस वाटर ट्रीटी जो है इसमें यूनिलैटरल एग्जिट प्रोविज़न है ही नहीं। It means कि आप समझो कि कल को अगर मुझे लगे, आ, मुझे नहीं भारत को लगे कि हमें इस ट्रीटी से बाहर निकल जाना चाहिए, ये तो हमारे लिए यूज़फुल है नहीं, तो हम लोग इसमें से बाहर नहीं निकल सकते हैं, ठीक है। अगर पाकिस्तान को भी लगे, क्योंकि पाकिस्तान को तो लगता ही होगा कि यहाँ पे जो है कभी भी इस ट्रीटी को छोड़ के भाग जाए, तो वो यहाँ से भाग नहीं सकता। ये एक अच्छी यहाँ पे आप समझो कि प्रोविज़न बनाई गई है कि कोई भी कंट्री जो है दोनों में से अपने आप निकल के इससे नहीं भाग सकते। साथ ही आप देखो ये one of the most successful international treaty आज की डेट में ये कहा जाता है, जिसमें कि कॉन्फ्लिक्ट वॉर वगैरह जो है ये सब कुछ देखने को मिला, बट फिर भी सक्सेसफुल है इस तरीके से यहाँ पे कहा जाता है, ठीक है। लेकिन फिर भी हम लोग ये समझ लेते हैं कि अगेन हम लोग यहाँ पे इंडस वाटर की जो इश्यूज़ हैं उसे हम लोग रीड करते हैं। तो सबसे पहले ये देखा जाता है ना कि जो वाटर की यहाँ पे प्रोपोर्शनेट है वो काफ़ी डिसअपॉइंटमेंट रहती है, डिससेटिस्फैक्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा कि दोनों कंट्री जो है वो सेटिस्फाइड नहीं है अपने अपने यहाँ पे इसको लेकर कि उनको कितना पार्टिसिपेशन, कितना यहाँ पे पार्टी का सॉरी वाटर का प्रोपोर्शन मिला है। तो आप देखो कि 80% जो वाटर है वो तो पाकिस्तान में एलोकेटेड है और ये ट्रीटी जो है वो अनफेयर सेटलमेंट कर रहा है इंडिया के साथ, ऐसा यहाँ पे क्लेम किया जाता है। साथ ही अगर हम लोग देखें तो ये काफ़ी एम्बिगस इन नेचर है और कॉन्फ्लिक्ट का भी ये कारण देखने को मिलता है। ये जो ट्रीटी है ये एक्सटेंसिवली टेक्निकल है और वेस्टर्न रिवर जो है वो यहाँ पे कॉन्फ्लिक्टेड रीजन यानी कि जम्मू एंड कश्मीर से होकर ही ये बहता है, तो ये भी एक कारण होता है, यहाँ पे भी लोग झगड़ते ही रहते हैं। तो this is again the biggest issue. साथ ही लैक ऑफ म्यूचुअल ट्रस्ट है, जैसे कि आप इंडिया पाकिस्तान के बीच में देखते ही हो कि कोई भी तरीके का यहाँ पे ट्रस्ट है नहीं, तो ये भी एक अगेन प्रॉब्लम है। Then यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो सब ऑप्टिमल डेटा शेयरिंग है। ये जो डेटा शेयरिंग फ्लो का है, जो डेटा यहाँ पे आपका शेयर किया जा रहा है दोनों कंट्री के बीच में, या फिर और भी यहाँ पे जो कमीशन वगैरह है उनके बीच में जो डेटा का शेयरिंग हो रहा है वो यहाँ पे उस तरीके का नहीं हो रहा है, अ, क्योंकि डिप्लोमेटिक टेंशन हमेशा दोनों कंट्री के बीच में बनी रहती है। साथ ही लिमिटेड रोल है जो गारंटर है। फॉर एग्जांपल आप देखो जो करंट डिस्प्यूट्स है यहाँ पे ये हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट का, तो वर्ल्ड बैंक को यहाँ पे न्यूट्रल एक्सपर्ट और साथ ही साथ चेयरमैन को अपॉइंट किया गया कि ये जो डिस्प्यूट निकल कर आया है उसको यहाँ पे रिजॉल्व करें। तो इसकी इसके अलावा लास्ट अगर हम लोग बात करें यहाँ पे तो lack of adequate environmental safeguard भी है। इंडस बेसिन की बात करें तो ये वर्ल्ड का मोस्ट स्ट्रेस्ड एक्विफायर्स है। साथ ही आप देख सकते हो बट ट्रीटी में क्या है ना कि गाइडलाइन नहीं है। It means कि जो मेन इशू है ना, जैसे कि क्लाइमेट चेंज है, तो उससे रिलेटेड किसी भी तरीके का इसमें गाइडलाइन बेटर नहीं दिया गया जिससे कि इसको हम लोग रिजॉल्व कर सकें या मिटिगेट कर सकें। साथ ही इंडस इंडस वाटर ट्रीटी की बात करूँ तो इसमें कोई भी मैकेनिज्म नहीं प्रोवाइड किया गया या फिर कोई प्रोविज़न नहीं प्रोवाइड किया गया है कि कैसे हम लोग ग्राउंड वाटर से डील करें इंडस बेसिन में। ओके, तो ये बातें रही। लेकिन अब देखते हैं कि रिफॉर्म रिफॉर्म क्या क्या लेने की ज़रूरत है जिससे कि इंडस वाटर ट्रीटी को ज़्यादा से ज़्यादा इफेक्टिव बनाया जाए। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखें तो यूनाइटेड नेशन की वाटर कन्वेंशन है, राइट, तो इसके साथ रेटिफिकेशन करना होगा। देखिए सिग्नेचर एंड रेटिफिकेशन, ठीक है। रेटिफिकेशन कहने का मतलब होता है कि जब हम लोग यहाँ पे किसी भी इंटरनेशनल ट्रीटी को, रूल्स रेगुलेशन को हम लोग अपने ही देश में इम्प्लीमेंट कर लिए, it means कि उससे रिलेटेड अगर हम लोग अपने ही देश में कोई कानून ले आए तो हम लोग यहाँ पे रेटिफाई कर लिए। तो इसलिए यूनाइटेड नेशन वाटर कन्वेंशन में जो भी रूल्स रेगुलेशन है उससे रिलेटेड कानून जो है हमारे देश में भी होना चाहिए, जिससे कि यहाँ पे सस्टेनेबल यूज़ हो, जो ट्रांस बाउंड्री वाटर रिसोर्सेज है ना उसका इस तरीके से बेटर यूज़ हो। साथ ही अगर हम लोग देखें ग्लोबल फोरम है जो कि ट्रांस बाउंड्री रिवर के, तो एक स्ट्रक्चरली अगर साउंड फोरम देखें जो कि वाटर कॉन्फ्लिक्ट को यहाँ पे सॉल्व करने के लिए, तो ये क्या है कि कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी मेकिंग आपको देखने को मिलेगा जो कि एक सस्टेनेबिलिटी को इंश्योर करता है ट्रांस बॉर्डर जो वाटर रिसोर्सेज है। तो देखिए ग्लोबल फोरम तो होना चाहिए जो कि ट्रांस बाउंड्री रिवर के बारे में बात करें। साथ ही ओपन डेटा जो पॉलिसी है उसको प्रमोट करने के लिए कहा गया है कि यहाँ पे एक अच्छा खासा ज़रूरत है कि जिससे कि हम लोग फ्री डेटा एक्सेस दे सके जो इंटरनेशनल सुपरवाइजरी बॉडी है। जो भी इंटरनेशनल सुपरवाइजरी बॉडी है जो सुपरवाइज करती है उसको हम लोग को फ्री डेटा एक्सेस देना चाहिए, ठीक है, जिससे कि ट्रांसपेरेंसी वगैरह इस जो ट्रीटी है इसमें वो प्रमोट हो सके और जो साइंटिफिक रिसर्च है वो अप्लाइड साइंटिफिक रिसर्च यहाँ पे प्रमोट हो सके। साथ ही यहाँ पे जो ट्रीटी है उसको ऑप्टिमाइजेशन की बात की जा रही है क्योंकि आप देखो कि यूनिलेटर यूनिलैटरल जो एग्जिट है वो पॉसिबल नहीं है। अगर इंडिया चाहे तो इंडिया इस ट्रीटी से बाहर नहीं निकल सकता, या फिर पाकिस्तान चाहे तो पाकिस्तान इस ट्रीटी से बाहर नहीं निकल सकता। तो इंडिया को क्या है कि फुल यूटिलाइजेशन करनी चाहिए, जो भी एक्सेसिबल वाटर है इस रिवर के उसका यहाँ पे फुल यूटिलाइजेशन कीजिए, यानी कि जो कैनल है पंजाब में, राजस्थान में, उसको रिपेयर करें। साथ ही यहाँ पे एक्सपेडिट करें जो न्यू प्रोजेक्ट है, जैसे कि एक तो हो गया आपका उज में, साथ ही साथ यहाँ पे शाहपुर कांडी हो गया रावी में, और क्या करना होगा तो री नेगोशिएट करना होगा ट्रीटी को। It means कि दोनों देशों को, इंडिया पाकिस्तान को अंडरटेक करना होगा जो जॉइंट रिसर्च है वो भी रिवर के ऊपर, कि जिससे कि जो इम्पैक्ट है ना क्लाइमेट चेंज का उसको बेटर तरीके से स्टडी कर सकें फॉर फ्यूचर कॉपरेशन। ओके, साथ ही अगर हम लोग देखें कि क्लाइमेट प्रूफिंग यहाँ पे क्या प्रोविज़न है क्लाइमेट प्रूफिंग का। तो इसमें आप देखो कि यहाँ पे अलाउ नहीं किया जा रहा रिवर सिस्टम को कि वो डाई करे, यानी कि जो भी रिवर सिस्टम है यहाँ पे उसको बिल्कुल से एकदम से सूखने नहीं देना है। साथ ही एग्रीइंग करना है जो फ्लेक्सिबल वाटर एलोकेशन है strategy for high and low season के लिए। साथ ही यहाँ पे फ्लड और जो ड्राई ड्रॉट मैनेजमेंट है, सूखा और जो यहाँ पे बाढ़ वाला एक सिचुएशन अराइज होती है तो उसको भी इंश्योर करना है। साथ ही सेटअप करना है एक लिस्ट जो कि यहाँ पे क्लाइमेट इंड्यूस्ड वाटर थ्रेड्स है। तो ये सारी प्रोविजंस है क्लाइमेट प्रूफिंग का, ठीक है। इसके अलावा अगर हम लोग देखें इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल प्रिंसिपल कि कौन कौन से प्रिंसिपल हैं इंटरनेशनल लेवल पे जो कि वाटर शेयरिंग के ऊपर बात करते हैं, तो सबसे फर्स्ट है हार्मोन डॉक्ट्रिन। It means कि आप देखो हर एक स्टेट जो है वो सॉवरेन है अपने वाटर रिसोर्सेज को लेकर, और हर एक स्टेट का हर एक कंट्री का राइट है कि आपको जो सही लगता है अपने टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन में वो करे। ऑब्वियसली आप देखो India is a sovereign country, तो इसी की वजह से हम लोग देख पाते हैं कि हमें जो अच्छा लगता है हम लोग वो करते हैं। तो नेक्स्ट है यहाँ पे कैम्पियन रूल। कैम्पियन रूल में बात होता है कि वाटर, it means कि जितने भी अंडरग्राउंड वाटर है या फिर फॉसिल फॉसिल वाटर है तो उनकी कितनी ज़रूरत है और उसको किस तरीके से इस्तेमाल करना है। ओके, तो इसको कहते हैं यहाँ पे ये रूल्स यहाँ पे अप्लाई होती है। हेलसिंकी रूल्स भी आप लोग देख सकते हो जो 1996 का है। इसमें भी एक प्रिंसिपल है reasonable and equitable utilization of water. It means कि वाटर का जो यूटिलाइजेशन करना है वो रीजनेबल तरीके से ही यूज़ करना है और ऐसा यूज़ करना है कि जहाँ पे ज़रूरत हो वाटर की बस वहीं पे यूज़ हो और साथ ही साथ जिसे ज़रूरत हो उसे वाटर पूरी तरीके से एक इक्विटेबल शेयर हो सके। तो ये सारे प्रिंसिपल जो है वो हेलसिंकी रूल्स के अंदर आते हैं। एंड then यहाँ पे बर्लिन रूल्स है 2004 का, इसमें प्रोवाइड किया गया है बेसिन स्टेट। जितने भी बेसिन है, जैसे कि एक वाटर रिवर है, रिवर है तो उसकी जितनी भी ट्रिब्यूटरीज डिस्ट्रीब्यूटरीज जो होती है वो मिलाकर पूरी जितने क्षेत्र में फैले रहती है उसको हम लोग एक बेसिन एरिया कहते हैं। तो यहाँ पे बेसिन स्टेट जो है उनको यहाँ पे वाटर को यूज़ करना चाहिए, जो भी इंटरनेशनल ड्रेनेज बेसिन वगैरह है। तो इंटरनेशनल जो ड्रेनेज बेसिन है उनके बारे में जो बात किया जाता है वो यहाँ पे आपको बर्लिन रूल्स में ही देखने को मिलेगा। फाइन, तो ये सारे ऐसे यहाँ पे आप देख सकते हो कि रूल्स है जो कि यहाँ पे इंटरनेशनल वाटर में, इंटरनेशनल जो वाटर है, रिवर है, उसके शेयरिंग को लेकर यहाँ पे बात होता है, तो इसके बारे में ध्यान रखना है। अब देखते हैं रिफॉर्म्स की बात की जा रही है कि यहाँ पे जो यहाँ वाटर ट्रीटी है, इंडस वाटर ट्रीटी है, इसमें और हम लोग क्या यहाँ पे क्या और रिफॉर्म्स करना चाहिए जिससे कि ज़्यादा इफेक्टिव हो सके। तो ये सारे पॉइंट्स हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। So guys, this is all about Indus water treaty. I hope you like this lesson, क्योंकि आ, इस लेसन में आपका फिर से ये टॉपिक रिवीजन हो चुका है। तो अच्छी बात है कि रिवाइज होते रहता है टाइम टू टाइम। इसलिए ये एक फ़ायदा होता है कि अगर आप लोग मंथली मैगजीन को फॉलो करते हो तो इससे क्या होता है ना कि सारे टॉपिक्स जो है आपका एक सर्टेन इंटरवल में रिवाइज होते रहता है जब भी वो न्यूज़ में आता है। Okay, coming to the next article that is India Africa defence relation. ये बहुत ही अच्छी एक आर्टिकल मुझे लगती है जिसमें कि हम लोग एक डिफेंस पार्ट भी अलग से यहाँ पर डिस्कस कर पा रहे हैं, वो भी इंडिया और अफ्रीका के बीच में। तो अभी आप देखो इंडिया अफ्रीका जो है वो डिफेंस डायलॉग ये भी रिसेंटली हुआ था जब डिफेंस एक्सपो 2022 हुआ था ना गुजरात में, तब उसी के साथ ये भी आपका उसी समय डील कर लिया गया था। तो एक्चुअली ये इंडिया अफ्रीका डिफेंस डायलॉग है क्या, इसके बारे में समझते हैं। देखिए ये बाइनियल ही होता है और गांधीनगर जो डिक्लेरेशन है, डिक्लेरेशन कहने का मतलब है कि जिस भी जगह वो एक्सपो होता है, सबमिट होती है, मीटिंग होती है, वहाँ पे जितने भी रूल्स रेगुलेशंस बनते हैं उसको डिक्लेरेशन के फॉर्म में कह दिया जाता है। तो गांधीनगर डिक्लेरेशन है जिसको कि यहाँ पे 2022 में अडॉप्ट किया गया और मेनली यहाँ पे कहा गया है कि कॉपरेशन करना है किस फील्ड में, तो सारे area of mutual interest. It means कि यहाँ पे जो एम्पावरमेंट करके हम लोग यहाँ पे एक दूसरे को हेल्प करेंगे, कोऑपरेट करेंगे, साथ ही कैपेसिटी बिल्डिंग करके जो अफ्रीकन डिफेंस फोर्स है, साथ ही पार्टिसिपेशन करके जो कुछ एक्सरसाइज वगैरह आप देखते हो कि होता है दो देशों के बीच में या दो से ज़्यादा देशों के बीच में, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस वगैरह यहाँ पे हम लोग प्रोवाइड करेंगे। जैसे कि आ, क्या होता है आप देखते हो कि जब भी कोई किसी भी तरीके की डिजास्टर होती है या फिर किसी भी कंट्री में किसी भी तरीके की प्रॉब्लम होती है तो एक इंसान होने के नाते जो है यहाँ पे मदद की जाती है। तो अगर हम लोग ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस करेंगे तो उसके लिए भी यहाँ पे इस कॉपरेशन भी है एक तरीके का ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस करके, तो उसके बारे में भी डिस्कस किया गया। साथ ही इंडिया आप देखो कि एक फेलोशिप ऑफर करता है फॉर एक्सपर्ट्स जो कि अफ्रीकन कंट्रीज से है, और ये आपका मनोहर पारिकर जो इंस्टीट्यूट फॉर डिफेंस है स्टडीज़ एंड एनालिसिस है, यहाँ पे एक फेलोशिप ऑफर किया गया है हमारे देश के द्वारा। अब देखते हैं कि हमारा और जो अफ्रीका का डिफेंस रिलेशंस है इससे क्या, इसका क्या इंपॉर्टेंस है। सबसे पहले जियोपॉलिटिकल है, एक कंस्ट्रक्टिव डिफेंस और सिक्योरिटी इंगेजमेंट देखने को मिलेगा अफ्रीकन कंट्रीज़ के साथ। तो इससे क्या होगा कि हमारे पास एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि हम लोग अपनी इन्फ्लुएंस जो है वो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रीजन में फैला सकें। साथ ही हमें हमारी जितनी भी, हमारी नहीं अफ्रीकन स्टेट की जो भी इंटरेस्ट है उसको भी हम लोग सिक्योर कर पाएंगे। तो ये भी एक बात यहाँ पे कहा जाता है। तो हमारा जो प्रेजेंस है वो बढ़ते जा रहा है इस रीजन में, जिससे क्या होगा कि अफ्रीकन नेशंस को काफ़ी मदद मिल पाएगा हमारे द्वारा। साथ ही मैरीटाइम सिक्योरिटी भी है। आप देखो एक शेयर्ड कंसर्न है इंडियन ओशन को लेकर, तो इंडियन ओशन वाला रीजन है जिसमें कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका का पार्ट आता है और अफ्रीकन के कुछ कंट्रीज़ का पार्ट आता है। तो यहाँ पे क्या है, पायरेसी है। एक तो आप देखो समुद्री चोर बहुत होते हैं, मैरीटाइम टेररिज्म है, आतंकवादी भी जो है वो यहाँ पे मैरीटाइम से होते हुए ही आते हैं। साथ ही इलीगल अनरिपोर्टेड है, यानी कि इलीगल काम यहाँ पे इतना ज़्यादा होता है, जो व्यापार वगैरह होती है तो उसमें भी आप देखते हो एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने में इलीगल सामानों का जो है वो इलीगल तरीके से यहाँ पे एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है। तो ये सारी चीज़ें भी यहाँ पे आप देखो कि इंडियन ओशन के रीजन से होते हुए आगे बढ़ता है। तो इसलिए अगर हम लोग इस इस तरीके के डिफेंस एक्सपो में भाग लेते हैं या फिर इस तरीके का डिफेंस रिलेशन भी हम लोग अगर बढ़ाते हैं किसी कंट्री के साथ, तो हमारा मैरीटाइम सिक्योरिटी भी देखने को मिलेगा। साथ ही जो सी लेंस है कम्युनिकेशंस का, उसको भी हम लोग सिक्योर कर पाएंगे। इससे क्या होगा कि यहाँ पे एक अच्छा खासा आप देखो कि इंडियन ओशन में चोक पॉइंट्स है। तो पहले हम लोग डिस्कस करते हैं कहाँ कहाँ चोक पॉइंट्स है। तो ये आप देखो, ये हमारा प्यारा भारत, फाइन। इसके नीचे अगर आप आओगे तो यहाँ पे स्ट्रेट ऑफ मलक्का है।
तो स्ट्रेट ऑफ मलक्का जो कि यहाँ पे आपका मलेशिया है, इसको यहाँ पे जोड़ता है, ठीक है, मलेशिया और उस साथ ही साथ आप देखो कि इंडोनेशिया वाला एरिया है, इसको यहाँ पे जोड़ता है। उसके बाद बब ए मल्डेन है, बब एल, बब एल मंडेब, यहाँ पे आप देखो गल्फ ऑफ एडन है, ठीक है। उसके बाद और चौक पॉइंट कहाँ है, तो चौक पॉइंट एक ऊपर भी है, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज। तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज यहाँ पे आप देखो पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमन को ये जोड़ता है। साथ ही बब एल मंदेब की बात करें तो ये रेड सी है और यहाँ पे गल्फ ऑफ एडन है, इसको जोड़ता है। नीचे आओगे तो यहाँ पे मोजाम्बिक्यू चैनल देखने को मिलेगा, मोजाम्बिक्यू चैनल जो कि यहाँ पे मडागास्कर और मोजाम्बिक्यू के बीच में, मोजाम्बिक्यू जो कि आपका यहाँ पे अफ्रीकन स्टेट है। तो ये अगर हम लोग देखें हॉर्न ऑफ अफ्रीका यहाँ पे है, जो इसमें चार देश है, जिबूती, इथोपिया, सोमालिया, ठीक है। और इसके आगे अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे आपका केनिया है, तंजानिया है, मोजाम्बिक्यू है। तो हॉर्न ऑफ अफ्रीका में आप देखो चार देश है, एक है जिबूती, इथोपिया, एरिट्रिया और साथ ही सोमालिया। फाइन। सो ये चार सारे चोक पॉइंट है इंडियन ओशन में। तो इस सारे चोक पॉइंट को भी यहाँ पे आ, बिल्कुल बेटर तरीके से आ, जो कम्युनिकेशन है वो बने रहे, तो इसके लिए भी यहाँ पे काम किया जाएगा। साथ ही टेररिज्म जो है उसके अगेंस्ट में भी हम लोग फाइट कर पाएंगे। बहुत सारे अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं और इंडिया है जो कि टेररिज्म के विक्टिम हैं। हम लोग तो बिल्कुल सताए हुए हैं, जैसे आप देखो बोको हरम हो गया, अल साहब है, जैसे मोहम्मद है, अल कायदा है, तो इन सबसे जो है आप देखो कि हम लोग तो ऐसे भी <laughs> सताए हुए हैं, बहुत ही ज़्यादा परेशान किया गया इनके द्वारा हमें, तो इस पर भी कहीं ना कहीं काबू कर पाएंगे। साथ ही यहाँ पे जो चाइनीज़ इन्फ्लुएंस है इंडियन ओशन वाले रीजन में, आप देखो आज के डेट में चाइना का जो दबदबा है वो धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है, तो उसको भी हम लोग यहाँ पे टैकल कर पाएंगे। साथ ही जो डिफेंस एक्सपोर्ट है, डिफेंस के मामले में आप देखो कि जो भी यहाँ पे मटेरियल है, प्रोडक्ट है, उसको एक्सपोर्ट करने में भी हम लोग यहाँ पे बूस्ट हो पाएंगे। तो ये सारे यहाँ पे आप देख सकते हो कि फ़ायदे ही फ़ायदे हैं और साथ ही साथ पीस कीपिंग मिशन को भी सपोर्ट मिल पाएगा। पीस कीपिंग मिशन की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे क्या होता है कि एक स्ट्रॉन्ग डिफेंस पार्टनरशिप जो है वो पीस कीपिंग फोर्सेस को काफ़ी हेल्प कर सकेगा कि जिससे कि आ, जो भी यहाँ पे आप देखते हो शांति फैलाने के लिए फैलाने के लिए जो भी यहाँ पे मिशन वगैरह चलता है उस पर हम लोग बहुत ही बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लेकिन चैलेंजेस तो हैं, देखिए हर चीज़ अच्छी नहीं होती है, जहाँ पे भी आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा वहाँ पे नुकसान है। तो हम लोग फ़ायदा के बारे में तो देख लिए, नुकसान थोड़ा समझ लेते हैं। इससे क्या होगा कि चाइना का प्रेजेंस बढ़ेगा। चाइना की जो मिलिट्री टू मिलिट्री एक्टिविटीज़ है अफ्रीका में, जैसे कि डिफेंस अटैच प्रेजेंस है, नेवल शिप विजिट्स है, आर्म सेल्स है, तो इन सबसे क्या होगा कि मिलिट्री कॉपरेशन जो है उसको सपोर्ट मिल पाएगा। तो अगर मिलिट्री को सपोर्ट मिल पाएगा तो इससे कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स किसको हो रहा है, हमें होगा। लो कैपिटल एलोकेशन है, हम लोग यहाँ पे चोक पॉइंट तो बिल्कुल रिकॉग्नाइज़ कर लिए, लेकिन चोक पॉइंट को और भी ज़्यादा टैकल करने के लिए हमारे पास जो यहाँ पे कैपिटल की एलोकेशन है वो बहुत कम है। फाइन। साथ ही अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे इंटर स्टेट और इंटर स्टेट और इंट्रा स्टेट कॉन्फ्लिक्ट की बात करें तो वो अफ्रीका में आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में आप देखो 51 कंट्रीज़ हैं, उनमें आपस में ही कुछ देश बहुत अमीर है, कुछ देशों में आप देखो कि वो बहुत गरीब कैटेगरी में आते हैं। अमीर तो बहुत नहीं आते हैं लेकिन हाँ कुछ मॉडरेट लेवल के भी हैं, लेकिन गरीब कंट्रीज़ बहुत सारे हैं। तो इनके बीच में आप देख सकते हो कि आपस में ही ये लोग कॉन्फ्लिक्ट में रहते हैं, तो ये भी एक मेजर पॉइंट है। साथ ही गैप है प्रॉमिस और डिलीवरी के बीच में कि हमने क्या प्रॉमिस किया कि हम लोग क्या-क्या काम करेंगे और किस तरीके से काम कर रहे हैं और क्या डिलीवर कर पा रहे हैं वहाँ पे, इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है ये भी एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है। साथ ही मैरीटाइम जो क्राइम थ्रेट है वो तो बढ़ते ही जा रहा है। कुछ कंट्री ऐसे हैं अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में जहाँ पे पायरेसी जो है बहुत ज़्यादा होता है, जो समुद्री चोर है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे बसे होते हैं और उनका काम ही है, उनका जो डेली लाइफस्टाइल जो बीतता है ना वो समुद्री जो भी जितनी जहाज़ें हैं उनमें से ही उनको चोरी करके ही वो बीतता है, ठीक है। तो जैसे कि आपने देखा था कि एक बार क्या हुआ था कि स्वेज़ कनाल जो है वहाँ पे चौक हो गया था इजिप्ट के बगल में, तो उसमें भी आप देखो कि बहुत सारे ऐसे वेजल्स वगैरह वहाँ से क्रॉस होते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा उसको भी लूट लिया जाता है, चोर जो है वहाँ पे भी पायरेसी वगैरह का काम होता है। तो ये एक हाई आप देख सकते हो कि इंसिडेंस है, जैसे कि आप देखो गल्फ ऑफ एडन में देखने को मिलेगा, नाइजर डेल्टा रीजन में, गल्फ ऑफ गुनिया गुनिया में जो कि वेस्ट अफ्रीका में है। तो ये सब जो है ना थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं अगर हम लोग मैरीटाइम सिक्योरिटी की बात करें। साथ ही एरिया ऑफ म्यूचुअल बेनिफिट अगर हम लोग देखें तो उसको आइडेंटिफाई करना होगा। जैसे न्यू और इमर्जिंग थ्रेट तो निकल कर आ रहा है, जैसे कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म हो गया, ट्रांसनेशनल ऑर्गेनाइज्ड क्राइम हो गया। तो आज के डेट पहले क्या होता था कि पैसे पर्स चोरी करते थे लोग, उसमें पैसे होते थे, आज के डेट में हमारा बैंक अकाउंट ही साफ़ कर देते हैं। तो ये एक अलग ही लेवल पे चल रहा है। लैक ऑफ सिंक्रोनाइजेशन देखने को मिलेगा। हमारे जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है और जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है उनके बीच में आप देखो कि एक अच्छा खासा सिंक्रोनाइजेशन नहीं है, जिसके कारण इंडिया की जो इंगेजमेंट है इस रीजन में उसमें काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट होता है। उसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो जो इन्फ्लुएंस है नॉन स्टेट एक्टर्स का वो बढ़ते जा रहा है, वायलेंट नॉन स्टेट एक्टर का। तो जो इम्पैक्ट है एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजिस्ट का और जो थ्रेट यहाँ पे दिया जा रहा है मल्टीलैटरल सिस्टम का, जो कि आप देखते हो पॉपुलिज्म में ये सब के कारण जो है यहाँ पे मिलता है। तो इससे भी आप लोग देखो कि इन्फ्लुएंस जो ये बढ़ते जा रहा है, इससे भी कहीं ना कहीं एक मेजर चैलेंजेस जो है वो हमारे देश के लिए है। तो ये भी एक अलग ही इशू निकल कर आता है। वे फॉरवर्ड में बात करें तो यहाँ पे क्या है कि एक पैन अफ्रीकन अप्रोच हम लोग को डेवलप करना होगा। मेनली क्या है ना कि देखिए अफ्रीकन कंट्रीज़ में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है, तो ऑब्वियस है कि हमें क्या करना है कि एक इक्वालिटी वाला अप्रोच लेकर चलना है। और मेनली हम लोग को यहाँ पे पैन अफ्रीकन अप्रोच लेकर चलना है कि जो भी हम लोग यहाँ पे रूल्स रेगुलेशंस लाएंगे या फिर कुछ भी हम लोग करना चाहेंगे तो वो पूरे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में करेंगे। इससे क्या होगा कि पहले हम लोग समझ पाएंगे कि अफ्रीकन की नीड क्या है, उनकी प्रायोरिटीज़ क्या है।
नेक्स्ट है कि हमें जो बायलैटरल इंगेजमेंट है उसको इन्हेंस करना होगा। जो लेवल है मिलिट्री टू मिलिट्री इंगेजमेंट का विथ लीडिंग कंट्रीज़, जैसे कि साउथ अफ्रीका है, नाइजीरिया है, अंगोलिया है, हाँ अंगोलिया अंगोला है, तो उनके साथ हम लोग यहाँ पे इन्हेंस करके कर सकते हैं। साथ ही प्रायोरिटाइज़ करना होगा जो सिक्योरिटी कॉपरेशन है अफ्रीका के साथ, यानी कि हमारी जो सिक्योरिटी कॉपरेशन है उसको अफ्रीकन कंट्रीज़ के साथ हम लोग को प्रायोरिटी बेसिस पे रखना होगा। साथ ही हम लोग को जो भी प्रोजेक्ट है और जो भी ज़रूरत का काम हम लोग करते हैं उसको हम लोग को टाइमली काम करना होगा। जैसे आप देख सकते हो कि हमारे द्वारा जो भी प्रोजेक्ट लगाया जाता है, चाहे वो अफ्रीका में हो, ईरान में हो, काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। हम लोग ने टाइमलाइन दिया है कि अगर चलो पाँच साल दस साल में कवर हो पाएगा, हम लोग इसको कंप्लीट कर पाएंगे, पर हम लोग करते ही नहीं है, अपने देश में नहीं करते लेकिन दूसरे देश में तो और भी नहीं करते। तो इस पर हम लोग को ध्यान देना होगा, नहीं तो रिश्ते ख़राब होते। जैसे आप ईरान का हालत देख सकते हो कि चाबहार पोर्ट के बाद जो जहरान तक यहाँ पे रेलवे ट्रैक बनाना है, वो ईरान ने हमसे वो प्रोजेक्ट छीन के चाइना को दे दिया, जस्ट because क्योंकि चाइना जो है वो टाइम पे जल्दी प्रोजेक्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को कंप्लीट करता है। तो ये एक बेइज्जती भी होती है और रिलेशन में कहीं ना कहीं ब्रेक भी होता है, इसलिए इस पर भी हम लोग को ध्यान देना होगा। साथ ही जो न्यू एरियाज़ ऑफ कॉपरेशन है उसको एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है। अभी हम लोग को ज़रूरत है कि हम लोग यहाँ पे न्यू एरिया ऑफ कन्वर्जेंस जो है उसको एक्सप्लोर करें। साथ ही जो विजिबिलिटी है इंडियन डिफेंस फर्म्स की अफ्रीकन मार्केट में, उसको भी इंक्रीज़ करने की ज़रूरत है। तो ये सारा काम यहाँ पे कहा जा रहा है कि अभी हमें अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के साथ ये जो डिफेंस कॉपरेशन कर रहे हैं, इसके साथ साथ हमें और भी ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। इसके अलावा देखते हैं कि इंडिया अफ्रीका मीन्स हमारे बीच में जो अभी इनिशिएटिव लिए गए हैं हमारे रिलेशन को बूस्टअप करने के लिए, उसके बारे में समझते हैं। सबसे पहले इंडिया अफ्रीका जो फील्ड ट्रेनिंग एक्सरसाइज है 2019 का, इसको अगर हम लोग देखें तो बेसिकली बात किया जाता है कि जो फिर यहाँ पे डिफेंस प्रिपेयर्डनेस और जो सिक्योरिटी है उसको स्ट्रेंथन करने के लिए लाया गया है। उसके अलावा इंडिया अफ्रीका डिफेंस मिनिस्टर जो कॉन्क्लेव है वो 2020 में ये हेल्ड हुआ था, जिसके तहत यहाँ पे स्पेशली फोकस किया गया था defence military and security corporation में। साथ ही अफ्रीकन कंट्रीज़ जो हैं वो उन सारे बेनिफिशरीज़ में हैं जो कि इंडियन नेवी ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस और डिजास्टर रिलीफ में आते हैं, तो इस पर भी हम लोग को फोकस करने की ज़रूरत है। साथ ही इंडिया के द्वारा यहाँ पे पार्टिसिपेट किया गया बहुत सारे जो several United Nation peace keeping mission है उसमें हम लोग ने यहाँ पे भाग लिया। साथ ही बायलैटरल इंस्टीट्यूशन जो मैकेनिज्म है, जैसे कि आप देखो जॉइंट डिफेंस कॉपरेशन कमेटी है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, एग्रीमेंट्स है, तो इन सब में भी हम लोग को पार्टिसिपेट करना चाहिए जिससे कि हमारा यहाँ पे रिलेशन और ज़्यादा बूस्टअप हो सके। Okay, so these are the new initiatives जो कि हम लोग ने लिया था। इसके अलावा आप देखो कि हम लोग चाहते हैं कि अफ्रीका में डेवलपमेंट हो, अफ्रीका में पीस हो, सिक्योरिटी हो, तो इसके लिए पहले हम लोग को समझना होगा कि हम लोग इस पर क्या फोकस कर रहे हैं। सबसे पहले हम लोग ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं जो अफ्रीकन डिफेंस है, मिलिट्री हो गया, नेवल हो गया, सिविलियन पर्सनल है, तो उनको हम लोग यहाँ पे ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं। साथ ही जो मैरीटाइम सिक्योरिटी है उसको इंश्योर कर रहे हैं। और उसके अलावा अगर हम लोग देखें तो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं जो ट्रूप्स और जो यहाँ पे पुलिस यूनिट है उसको, जैसे कि वुमेन फोर्स भी पार्टिसिपेशन हम लोग United Nation peace keeping operations में हम लोग यहाँ पे डेवलप कर रहे हैं। ओके, ओके, सो ये सारी बातें रही। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे इंडिया डिफेंस, जो इंडिया अफ्रीका डिफेंस रिलेशन देख रहे थे, इसमें हम लोग समझ पाए कि कहाँ कहाँ हम दोनों कंट्री में ये चोक पॉइंट है। इस मैप को ध्यान से देखिएगा because this is very important. Okay, उसके अलावा हम लोग ने देखा कि हमारे इस डिफेंस से क्या ही यहाँ पे जो है बूस्ट मिलेगा मिलेगा और चैलेंजेस क्या क्या है, हमारे तरफ से इनिशिएटिव क्या क्या लिया गया है। So this is all about this article. Coming to the next article जो कि है United Nation peace keeping mission. अब ये न्यूज़ में इसलिए है कि देखिए ये एक ऐसी आर्टिकल है, एक ऐसा टॉपिक है जो कि अगेन फिर आपका यहाँ पे क्या हो रहा है, रिवाइज हो रहा है। तो इसलिए हम लोग इस पर फिर से बात करेंगे और जो भी यहाँ पे बातें हैं, जो भी इस टॉपिक के बारे में फैक्ट्स एंड फिगर्स है, वो सब फिर आपका रिवाइज होगा। फाइन, तो चलिए यहाँ पे रिविजन पॉइंट ऑफ व्यू से देख लेते हैं और पहले अभी ये देखते हैं कि न्यूज़ में क्यों है। देखिए हमारे द्वारा यहाँ पे रिफॉर्म्स वगैरह प्रेजेंट किया गया है और जिससे कि हम लोग सिक्योरिटी और जो ऑपरेशनल चैलेंजेस है जो कि आज के डेट में United Nation peace keeping mission जो है वो फेस कर रहे हैं कि किस तरीके से उनको काम करना है और किस तरीके से काम हो रहा है। तो इस पर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे और इस चीज़ों को हम लोग देखेंगे यहाँ पे। अब पहले फैक्ट्स समझते हैं कि United Nation peace keeping mission के बारे में। तो जो पहली यहाँ पे United Nation peace keeping mission है वो 1948 में हेल्ड हुआ था और फिर यहाँ पे क्या था कि मिलिट्री जो ऑब्जर्वर है वो वेस्ट एशिया में डिप्लॉय किया गया था। फाइन, इसके अलावा आप देखो इसका एम है कि यहाँ पे सस्टेनेबल सिक्योरिटी और पीस जो है वो इन देशों में यहाँ पे आपका सिक्योर करना है। साथ ही अगर हम लोग बात करें तो मेंटेन करना है पीस एंड यहाँ पे सिक्योरिटी और साथ ही साथ अगर देखें तो यहाँ पे जो सिविलियन है उनको प्रमोट करना है, यानी कि जिस भी देश में अगर जा रहे हैं यहाँ पे सिक्योरिटी या सिक्योरिटी यहाँ पे और पीस मेंटेन करने के लिए, तो वहाँ पे रहने वाले लोगों को पहले यहाँ पे पीस प्रोवाइड करना है। साथ ही अगर बात करें तो ह्यूमन राइट्स को प्रमोट करना है। बेसिकली हम लोग को यहाँ पे ध्यान देना है कि जो भी लोग रह रहे हैं उनके लिए ह्यूमन राइट्स की बातें की जाए और ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करना यहाँ पे ज़रूरी है। साथ ही अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे असिस्ट करना होगा डिसआर्मामेंट, यानी कि जो भी यहाँ पे आप देखते हो कि कोई देश है जिसमें कि रशिया हो गया, यूक्रेन हो गया, अभी आप लोग देख रहे हो कि कैसे बेतहाशा वो लोग लड़े जा रहे हैं, तो उनके पास जितने भी हथियार है, वेपन्स है, उन सबको डिस्ट्रॉय करना, डीमोबिलाइजेशन करना, ठीक है। साथ ही यहाँ पे पॉलिटिकल प्रोसेस भी फैसिलिटेट करना, it means कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस है उसको यहाँ पे सपोर्ट करना है। और साथ ही साथ आप देखो कि इलेक्शन को भी ऑर्गेनाइज़ करने का काम यहाँ पे है। साथ ही अगर हम लोग देखें तो जो डिसीज़न लिया जाता है वो पीस कीपिंग मिशन को भेजा जाता है, यानी कि जिस भी देश के पीस कीपिंग मिशन है उनको यहाँ पे भेजा जाता है और ये जो आपका डिसीज़न है वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा ही बनाया जाता है। यूनाइटेड नेशन मेंबर स्टेट की बात करें तो बेसिकली ये यहाँ पे कंट्रीब्यूट करते हैं मिलिट्री और पुलिस पर्सनल में और ये यूनाइटेड नेशन कमांड के तहत ही आते हैं। फाइन, तो अदर इंटरेस्टेड स्टेट भी देखें तो वो भी अपना खुद का सेपरेट जो आर्म्ड फोर्सेस है उनको यहाँ पे भेज सकते हैं, जिससे कि यूनाइटेड नेशन मिशन का जो ऑब्जेक्टिव है वो यहाँ पे फुलफिल हो सके। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि जो भी कंट्री यहाँ पे यूनाइटेड नेशन में है उन वही सिर्फ यहाँ पे पीस कीपिंग में जो है वही सिर्फ यहाँ पे पीस कीपिंग में भेज सकते हैं, ऐसा नहीं है। और भी देश है जो कि यहाँ पे United Nation peace keeping mission में नहीं है, लेकिन फिर भी वो अपने आर्म्ड फोर्सेस को भेजना चाहते हैं तो वो भेज सकते हैं। टिल now आप देखो 71 पीस कीपिंग ऑपरेशंस है 1948 से और 12 करेंट अभी जो है वो चल रहा है, तो बहुत अच्छी बात है। साथ ही अगर हम लोग देखें कि इस मिशन का रेलिवेंस क्या है, इसको समझने की कोशिश करते हैं, तो एब्सेंस ऑफ ऑल्टरनेटिव्स मेनली क्या है कि यहाँ पे कोई भी अदर ऑर्गेनाइजेशन नहीं है जो कि इस तरीके का काम करते हैं। It means कि जहाँ पे भी अशांति है, जहाँ पे भी प्रॉब्लम है, वहाँ पे पीस प्रोवाइड करने के लिए कोई भी और ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। हायर कॉस्ट बेनिफिट रेशियो है, अगर मिशन की कॉस्ट देखें तो ओनली वन ज़ीरो पॉइंट फोर परसेंट जो है वर्ल्ड मिलिट्री एक्सपेंडिचर है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि इतने कम रेट में ही आप देखो कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे पीस कीपिंग फोर्स मिशन मिल जाते हैं, तो एक बेटर रिटर्न आप कह सकते हो कि यहाँ पे बेनिफिट जो है वो बहुत बेटर है। साथ ही राइज इन थ्रेट्स है, अगर देखें तो आज के डेट में लार्ज नंबर ऑफ कंट्रीज़ है जो कि एसिमेट्रिक थ्रेट्स को ये फेस कर रहे हैं, बट इनके पास एडिक्वेट रिसोर्सेज है नहीं कि वो इसी को फाइट करने के लिए यहाँ पे देखें। फाइन, अब देख लेते हैं यहाँ पे आप देखो कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है यूनाइटेड नेशन मिलिट्री यहाँ पे जो पर्सनल है। सबसे पहली बात है कि कोई भी कॉन्फ्लिक्ट जोन है वहाँ पे सिक्योरिटी प्रोवाइड करना सबसे पहला काम इनका है। उसके अलावा अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, इलेक्शन वगैरह होता है तो उस समय भी, साथ ही सिविलियंस और जो अदर यूनाइटेड नेशन पर्सनल है उनको प्रोटेक्ट करना, मॉनिटर करना, जो भी डिस्प्यूटेड बॉर्डर्स हैं उनको भी बेटर तरीके से मॉनिटर करने का काम किया जाता है, साथ ही ऑब्जर्व करना जो भी पीस प्रोसेस है, और फिर असिस्ट करना कंट्री मिलिट्री पर्सनल जो कि ट्रेनिंग और सपोर्ट देकर यहाँ पे जो है उनको मदद देना। फाइन, उसके अलावा देखें तो असिस्ट करना जो एक्स कॉम्बिनेंट्स है, यानी कि इस पीस कीपिंग फोर्स को इम्प्लीमेंट करने के लिए जो भी यहाँ पे फोर्सेस है उनको भी यहाँ पे सपोर्ट करना, तो ये सारे आप देख सकते हो कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। फाइन, लेकिन थ्री बेसिक प्रिंसिपल है यूनाइटेड नेशन की जो पीस कीपिंग मिशन है, इनकी प्रिंसिपल भी आपको पता होना चाहिए। सबसे पहला कंसेंट है, देन यहाँ पे इम्पार्शियलिटी है, then you no use of force है। यहाँ पे आप देखो पीस कीपिंग यानी कि शांति से ही शांति फैलाना है, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे डरा धमका के या फिर वेपन वगैरह का इस्तेमाल करके यहाँ पे शांति फैलाना है, ऐसा नहीं है। कंसेंट की बात करूँ तो मिशंस जो है वो डिप्लॉय किया जाता है with the consent of the main parties जो कि कॉन्फ्लिक्ट कॉन्फ्लिक्ट में है, तो उनकी कंसेंट लेना ज़रूरी है, ये बातें की गई है। साथ ही अगर हम लोग देखें तो इम्पार्शियलिटी है, it means कि पीस कीपर्स जो है वो इम्पार्शियल होना चाहिए। दो पार्टी है तो कभी भी किसी पार्टी का यहाँ पे साथ देने का ज़रूरत नहीं है, दोनों पार्टी का इक्वल तरीके से यहाँ पे साथ देने की ज़रूरत है, इस तरीके का यहाँ पे पीस कीपर्स होते हैं। साथ ही no use of force, it means कि यहाँ पे कोई भी एक्सटर्नल फोर्स का इस्तेमाल नहीं होगा। कहने का मतलब है कि यहाँ पे कोई भी तरीके के वेपन का इस्तेमाल नहीं होगा, यहाँ पे बातों से सुलझाया जाएगा, समझाया जाएगा और शांति फैलाया जाएगा। ओके, इसके अलावा अगर हम लोग देखें रिलेटेड इन्फॉर्मेशन कहा जा रहा है। तो ए फोर पी है, एक्शन फॉर प्रेजेंस, तो इसके बारे में समझते हैं कि है क्या। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एक्शन फॉर प्रेजेंस जो कि डिक्लेयर किया गया था 2018 में, और यहाँ पे एट प्रायोरिटी कमिटमेंट एरियाज़ हैं। ए फोर पी प्लस अगर देखें तो ये इम्प्लीमेंटिंग स्ट्रैटेजी है, ठीक है। A four P plus fee plus priorities अगर देखें तो कलेक्टिव कोहेरेंस कहा जा रहा है, यानी कि पॉलिटिकल जो स्ट्रैटेजी है उसके पीछे यहाँ पे जो कलेक्टिव कोहेरेंस है उसके बारे में बात हो रही है। साथ ही अगर हम लोग देखें तो और क्या है, स्ट्रैटेजी बनानी है, ऑपरेशनल इंटीग्रेशन है, एक साथ मिलकर काम करना है, साथ ही कैपेबिलिटीज़ होना चाहिए, माइंडसेट एक होना चाहिए और अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। जो जितने भी पीस कीपर्स हैं वो आंख बंद करके अपना काम करें, ये ज़रूरत नहीं है कि उनको कोई देख रहा है कि नहीं देख रहा है, लेकिन उनको पूरे अच्छे तरीके से काम करना है। अकाउंटेबिलिटी पीस कीपर्स का यहाँ पे तो हमने देख ही लिया। साथ ही स्ट्रैटेजिक कम्युनिकेशन होना चाहिए, जो कम्युनिकेशंस है यहाँ पे पीस कीपर्स का वो यहाँ पे बेटर तरीके से हो, और हमारे जो होस्ट कंट्रीज़ हैं उनके साथ कोऑपरेट तो करना ही है, ठीक है। अब ये जो यहाँ पे अभी मैं नेक्स्ट जो फैक्ट्स बताने वाली हूँ, this is very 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 important for your exam point of view. सबसे पहले देखते हैं पीस कीपिंग मिशन में हमारा क्या रोल है। आज के डेट में आप देखो कि हम लोग सेकंड हाईएस्ट है, जितने भी ट्रूप्स कंट्रीब्यूटिंग कंट्रीज़ हैं उनमें हम लोग सेकंड हाईएस्ट हैं, तो एक विन विन सिचुएशन आप कह सकते हो। साथ ही इंडिया का कंट्रीब्यूशन जो यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग का है वो हम लोग का उसी समय से स्टार्ट हो गया था जब कोरिया में 1950 में ये चल रहा था, ठीक है। तो हमारा जो कॉपरेशन है वो बहुत पहले से स्टार्ट हो चुका है यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग में। साथ ही हम लोग यहाँ पे थ्री इंटरनेशनल कमीशन के चेयरपर्सन भी रहे हैं, जो कि हम लोग यहाँ पे वियतनाम को, कंबोडिया को और लाओस को कंट्रोल करें। साथ ही 2007 में क्या था कि इंडिया जो था वो फर्स्ट कंट्री था जिन्होंने ऑल विमेन कंटिजेंट को इस मिशन में उतारा था। तो विमेन को भी इस मिशन में लाने में सबसे पहले हम ही लोग यहाँ पे भागीदारी बने। साथ ही हम लोग पहले कंट्री थे जिसमें कि हम लोग ट्रस्ट फंड जो सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन है और अब्यूज़ है उसके लिए फ़ंड इकट्ठा करने के लिए भी हम लोग यहाँ पे पहले देश बने। साथ ही आज तक देखें तो हमारे द्वारा जो है ढाई लाख से भी ज़्यादा ट्रूप्स और जो पर्सनल है वो प्रोवाइड किया गया है इस मिशन में। और टाइम एंड अगेन अगर देखें तो हम लोग यहाँ पे काफ़ी रिफॉर्म्स वगैरह करते रहते, तो इस बार भी हम लोग रिफॉर्म लेकर आए हैं। लेकिन United Nation peace keeping mission के द्वारा काफ़ी चैलेंजेस फेस किया जाता है। सबसे पहला क्या है कि ऑर्गेनाइजेशनल चैलेंज है, यानी कि नॉन इंक्लूसिव है। ट्रूप और जो पुलिस है वो यहाँ पे डेवलपिंग कंट्रीज़ को कंट्रीब्यूट करते हैं, तो इनका कोई डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में रोल नहीं होता। It means कि इनको ऊपर से जो ऑर्डर आता है, United Nation peace keeping mission का जो ऑर्डर आता है, बस उसको ब्लाइंडली फॉलो करना है, इनको अपने से कोई डिसीजन लेने का अधिकार नहीं है। साथ ही यहाँ पे फाइनेंसिंग अगर देखें तो कैश फ्लो जो प्रॉब्लम है वो काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पे फाइनेंसिंग की जो प्रॉब्लम है वो हम लोग पहले भी इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं, तो अगेन यहाँ पे डिस्कशन इसका चल रहा है। इनएडिक्वेट पावर है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी सेक्रेटेरिएट की बात करें तो उसमें पावर भी उतने अच्छे तरीके से नहीं है। री यहाँ पे रिडंडेंट मिशन है। रिडंडेंट मिशन की बात करूँ तो यूनाइटेड नेशन जो डिप्लीटिंग रिसोर्सेज है उसमें ये बात किया जा रहा है कि ये जो मिशन है वो भी इतना बेटर नहीं है। फॉर एग्जांपल अगर देखें तो यूनाइटेड नेशन जो मिलिट्री ऑब्जर्वर ग्रुप है इंडिया में और पाकिस्तान में, वो 1949 में इस्टेब्लिश हुआ था, जिससे कि जो इंडिया पाकिस्तान के बीच में जो सीज़ फायर स्टार्ट हुआ था, यानी कि समझौता करना जो दोनों स्टार्ट किए थे, तो उस समय ये United Nation military observer group बना था। अब ऑपरेशनल चैलेंज देखें कि कहाँ कहाँ पे ये काम नहीं कर पा रहे, तो इंटरनेशनल सपोर्ट की कमी है। इस मिशन की अगर हम लोग फेल्योर देखें तो बेसिकली बात ये होता है कि इंटरनेशनल लेवल पे इसको सपोर्ट नहीं मिलता है, बहुत सारे देश जो है इस पर ट्रस्ट नहीं करते हैं इस पीस कीपिंग मिशन में, तो ये भी एक बहुत ही ज़्यादा कंसर्न की बात है। साथ ही रीजनल ऑर्गेनाइजेशन की राइज अगर हम लोग देखें कि बहुत टाइम से अगर हम लोग देखें तो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन जैसे organisation of African unit unity ये जो है पीस वगैरह को काफ़ी ब्रोक करती है, तो अगेन एक प्रॉब्लम यहाँ पे निकल कर आता है। सेफ्टी इशू भी एक एक कंसर्न है। यहाँ पे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम वगैरह भी होते हैं, साथ ही ब्रेक डाउन होता है, लॉ एंड ऑर्डर जो है वो डिस्टर्ब हो जाते हैं। चलिए थोड़ा रिफॉर्म्स देख लेते हैं जो कि हमारे द्वारा यहाँ पे प्रपोज किया गया है। तो सबसे पहले है कि डिसीज़न मेकिंग पावर, जो भी ट्रूप्स और पुलिस कंट्रीब्यूटिंग कंट्रीज़ हैं उनके पास एक डिसीज़न मेकिंग पावर होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि वो बस एक जो नहीं होता है कि जो भी ऊपर से इंस्ट्रक्शन दे दिया और उसी को फॉलो कर रहे ब्लाइंडली, ऐसा नहीं है, उनके पास भी एक अधिकार होना चाहिए। साथ ही क्लियर और रियलिस्टिक मैंडेट्स होना चाहिए। पीस कीपिंग मिशंस जो है वो यहाँ पे क्लियर और रियलिस्टिक मैंडेट्स के साथ काम करें और यहाँ पे प्रूडेंट डिप्लॉयमेंट भी होनी चाहिए। जो पीस कीपिंग मिशंस है वो यहाँ पे फुल रिकग्निशंस उनको मिलना चाहिए और जो मिशन है उसका भी एक्सेस होना चाहिए। सारे मिशन कंपोनेंट का जो परफॉर्मेंस है, चाहे वो मिलिट्री हो या फिर सिविलियन हो, ये सब यहाँ पे जो है बेटर तरीके से दिखना चाहिए और उनको कंसीडर भी करना चाहिए। रीजनल अप्रोच लेकर चलो, कुछ रीजनल और सब रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे कहीं पे भी देशों में आप देखो तो मेडिएशन करना ज़रूरी होता है। सीज़ फायर को मॉनिटर करते रहो कि यहाँ पे अगर बीच बचाव हो गया है तो वो चल रहा है कि नहीं चल रहा है, उसमें भी के पीछे षड्यंत्र है। कॉन्फ्लिक्ट वगैरह को यहाँ पे है और ज़्यादा डिक्रीज़ करने की ज़रूरत है। एक एग्जिट स्ट्रैटेजी होना चाहिए कि पीस कीपिंग मिशंस जो है वो यहाँ पे एग्जिट जो स्ट्रैटेजी है वो यहाँ पे हो। साथ ही कॉपरेशन हो होस्ट के साथ, जो भी होस्ट कंट्रीज़ हैं उनके साथ कॉपरेट करके ही चलना चाहिए। सेफ्टी होना चाहिए। पीस कीपर्स जो है सबसे पहले क्या है कि वो शांति फैलाना चाह जानते हैं, लेकिन कई बार उनके ऊपर ही अटैक हो जाता है, तो इसलिए उनके सिक्योरिटी और सेफ्टी की भी बात की जाती है। सिक्योरिटी होना चाहिए सिविलियंस का और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होना चाहिए, इसको इंक्रीज़ करना चाहिए क्योंकि टेक्नोलॉजी हर एक जगह एडवांस हो चुका है, तो हम लोग भी सिक्योरिटी चैलेंज को चैलेंजेस को ओवरकम करने के लिए security advance sorry technology advance हो सके। कंक्लूजन में कहा जा रहा है कि जो इंटरनेशनल पीस कीपिंग है वो एक one of the many global public goods में से एक है। तो ये डिज़ायरेबल है कि किस तरीके से हम लोग एक रोबस्ट रिजिम बनाएं और जो कि आज की डेट में जो भी इश्यूज़ है वो गवर्न हो सके। तो एक इंडियन इंटेंशंस जो है वो एफर्ट है इस डायरेक्शन में, यानी कि हम लोग यहाँ पे काफ़ी कोशिश कर रहे हैं कि पीस कीपिंग मिशन को एक इंटरनेशनल रिकग्निशंस मिले और इन पे और बेटर तरीके से काम हो सके आगे आने वाले दिनों में। ओके।
So guys, this is all about this article. I hope you like this video और ये आर्टिकल भी आपको समझ में आया होगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इससे डायरेक्टली आपका प्रीलिम्स में मेंस में क्वेश्चन बन जाते हैं। सो, आज के लिए बस इतना, मिलती हूँ कल नेक्स्ट आर्टिकल के साथ। इसके अलावा अगर आप लोग को mains answer writing practice program अगर ज्वाइन करनी है जो कि टेलीग्राम में चल रहा है, तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ईमेल आईडी है, वहाँ पे मेल कर कर आप लोग ज्वाइन हो सकते हो। UPSC और सिक्सटी सेवन BPSC मेंस के लिए भी चल रहा है। इसके अलावा कोई भी डाउट करी सजेशन है तो आप कमेंट कीजिए। इसी तरीके से Vision Ias की मैगजीन्स को हमारे साथ डील करने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो। मिलती हूँ कल इसी टाइम पर, आज के लिए बस इतना ही। Thank you. Hey guys, welcome to Resource Point. आज अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Vision Ias की करंट अफेयर्स जो कि हमारी यहाँ पे अगस्त सॉरी अक्टूबर मंथ की चल रही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हम लोग इंटरनेशनल रिलेशंस में एक टॉपिक हमारा बचा हुआ है, आ, हाँ एफ ए टी एफ भी बचा हुआ है, financial action task force. Last हमने यहाँ पे देखा था, आ, तीन टॉपिक हमारी कंप्लीट हो गई है। तो अभी हम लोग एफ ए टी एफ में चलेंगे, then interpole जो कि काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा है, तो इससे रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स हैं हम लोग यहाँ पे क्लियर करते हुए चलेंगे। एंड then Nord stream, ये अलग ही एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, तो इसे भी हम लोग डिस्कस करेंगे। So let's start with the financial action task force. But before we start, अगर आप लोग मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करना चाहते हो, चाहे BPSC के लिए हो या फिर UPSC के लिए हो, आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो ईमेल आईडी है वहाँ पे मेल कर कर आप लोग आराम से इसे स्टार्ट कर सकते हो। डेली बेसिस में आप लोग को क्वेश्चन दिया जाता है, आप लोग आंसर लिख कर उसे भेज सकते हो। एंड यहाँ पे आपका कॉपी चेक भी होगा, फिर आपको बताया भी जाएगा किस तरीके से आपको आंसर लिखना है, कहाँ पे आपकी कमियाँ हैं, खामियाँ हैं और क्या पॉजिटिव पॉइंट है आपकी, वो सब ईच एंड एवरी डिटेल्स हमारे द्वारा आपको बताई जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी आज के आर्टिकल जो कि है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, जिसमें कि अनाउंस किया गया है कि removal of Pakistan. It means कि ग्रे लिस्ट में यहाँ पे पाकिस्तान को इंक्लूड कर दिया गया था, बट अब चलिए यहाँ पे आ, कहा गया है कि चलो पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से हटाना है। तो ईच एंड एवरी प्रोविज़न हम लोग देख लेते हैं। देखिए पाकिस्तान को जो है ग्रे लिस्ट में पहले भी रखा गया था और हटाया गया था, और ग्रे लिस्ट में रखा गया था थर्ड टाइम जून 2018 में इसको थर्ड टाइम रखा गया और अब तक अक्टूबर 2022 तक इसको ग्रे लिस्ट में रखा गया। तो देखिए एफ ए टी एफ की सिक्योरिटी को देखते हुए पाकिस्तान को ये फोर्स किया गया था कि कुछ एक्शन लो भैया, जो आप इतना टेररिस्ट आतंकवादी फैला रहे हो तो उसको ठीक करने के लिए कुछ तो एक्शन लो, जिससे कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा टेररिज्म अटैक वगैरह जो है पाकिस्तान के द्वारा किया जाता है, जिसकी वजह से इसको इस तरीके की सज़ा मिली है। तो अब पाकिस्तान की हरकतें देखो आप, जिसमें कि मुंबई अटैक तो याद होगा जो छब्बीस बाई ग्यारह था, तो उसमें भी बहुत ही ज़्यादा इन्होंने क्षति पहुंचाया। तो इसलिए यहाँ पे उसके बाद जो है इसको डाल दिया गया ग्रे लिस्ट में कि सुधर नहीं रहे हो तो सुधार दिया जाएगा।
अब देखिए हमारे द्वारा भी हाईलाइट किया गया है कि ग्लोबल इंटरेस्ट भी है कि पाकिस्तान को यहाँ पे credible, verifiable, irreversible, sustained action तो लेना ही होगा। जिस तरीके से वो आतंकवाद को फैला रहा है उसको टैकल करने के लिए पाकिस्तान अगर एक्शन नहीं लिया तो उसके अगेंस्ट में कड़ी एक्शन ली जाएगी। बट देखते हैं कि चलो ठीक है, एफ ए टी एफ में यहाँ पे पाकिस्तान के अगेंस्ट में एक्शन लिया जाता है, तो एफ ए टी एफ है क्या? तो एफ ए टी एफ एक ग्लोबल मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिस्ट फाइनेंसिंग वॉच डॉग है। It means कि आप देखो कि, अम, जो मनी लॉन्ड्रिंग है, जो ब्लैक मनी को वाइट मनी में कन्वर्ट करता है या फिर जो टेररिस्ट फैलाने के लिए जो फाइनेंसिंग दी जाती है, उस तरीके की चीज़ों पे ये वॉच डॉग है, यानी कि कड़ी नज़र रखता है। अगर ऐसा काम कहीं पे भी हो रहा है तो उस पे ये बहुत ही कड़े जो है हथकंडे अपनाते हैं। इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है जो कि एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ये सेफ सेट करता है, जिससे कि जो भी इलीगल एक्टिविटीज़ है, यानी कि जो भी गलत काम हमारे देश में हो रहा है या ऑल ओवर द वर्ल्ड में हो रहा है, उसको यहाँ पे रोकने का काम एफ ए टी एफ करता है। इसकी जो गठन हुई थी वो 1989 में हुई थी और ग्रुप ऑफ सेवन जो कंट्रीज़ हैं उनके साथ, तो इसलिए जी सेवन कंट्रीज़ के द्वारा जो है इसको बनाया गया। और ये समिट जो है वो सेटअप किया गया था एफ ए टी एफ, जो कि एक पॉलिसीज़ डेवलप करेंगे जिससे कि जो भी मनी लॉन्ड्रिंग है, यानी कि जो ब्लैक मनी को वाइट मनी में कन्वर्ट किया जाता है, तो उसको आप देख सकते हो उस चीज़ों को रोकने के लिए यहाँ पे एफ ए टी एफ ने काम किया। मेंबरशिप अगर देखें तो एफ ए टी एफ जो है आज के डेट में थर्टी सेवन मेंबर जुरिस्डिक्शन है और दो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, एक तो जी सी सी है गल्फ कॉपरेशन काउंसिल और एक यूरोपियन कमीशन है। हम लोग भी यहाँ पे एफ ए टी एफ के मेंबर हैं, लेकिन कब बने हम लोग, तो यहाँ पे हम लोग बने टू थाउजेंड टेन में, ठीक है। नाइनटीन एटी नाइन में ये ऑर्गेनाइजेशन आया, लेकिन हम लोग यहाँ पे टू थाउजेंड टेन में इसके मेंबर बने। एफ ए टी एफ की रिकमेंडेशन की अगर हम लोग बात करें तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन है, रिकमेंडेशन जो है वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है। It means कि हर किसी को ये मानना होगा मनी लॉन्ड्रिंग को यहाँ पे रोकने के लिए, टेररिस्ट फाइनेंसिंग को रोकने के लिए यहाँ पे जो भी काम किया जाता है वो एक स्टैंडर्ड यहाँ पे बनाया जाता है इनके द्वारा, ठीक है। उसके बाद आप देखो कि जो यहाँ पे फाइनेंसिंग ऑफ प्रोलिफरेशन है, ये क्या होता है? फाइनेंसिंग ऑफ प्रोलिफरेशन कहने का मतलब एक तरीके का आप देखो कि ट्रांसफ़र करना, या फिर न्यूक्लियर हो गया, केमिकल हो गया, बायोलॉजिकल वेपन हो गया, उसको एक्सपोर्ट करना, उसका डिलीवरी करना, ठीक है। तो इसलिए इसको भी रोकने के लिए यहाँ पे काम किया जाता है एफ ए टी एफ के द्वारा। यहाँ पे फोर्टी रिकमेंडेशन दिया गया है कि कैसे यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग को फाइट करें। नाइन स्पेशल रिकमेंडेशन दिया गया है कि कैसे टेररिस्ट फाइनेंसिंग को रोका जाए। फाइन। एफ ए टी एफ की अगर हम लोग यहाँ पे स्टाइल की बात करें रीजनल बॉडीज़ की, तो एट रीजनल बॉडीज़ है जो कि मिलकर काम करते हैं, जैसे कि एशिया पैसिफिक ग्रुप हो गया मनी लॉन्ड्रिंग में, यूरोपियन ग्रुप हो गया, Caribbean financial action task force हो गया, तो ये सब मिलकर यहाँ पे काम कर रहे हैं। मॉनिटरिंग कंप्लाइंसेस अगर देखें तो एफ ए टी एफ जो है वो कंप्लाइंसेस भी यहाँ पे मॉनिटर करता है कि जो भी रिकमेंडेशन एफ ए टी एफ के द्वारा दिया गया है तो कितने कंट्रीज़ है जो कि इसको कंप्लाइंस कर रहे हैं। साथ ही अगर हम लोग देखें एफ ए टी एफ में दो तरीके के लिस्ट है, एक ब्लैक लिस्ट है, एक ग्रे लिस्ट है। और ये सारे टर्म्स जो है आप देखो ऑफिशियल जो एफ ए टी एफ की टर्मिनोलॉजी है उसमें एग्जिस्ट नहीं करता, बट हाँ ये यहाँ पे कंट्री को थ्रेट, यहाँ पे कंट्री को डराने के लिए एक डेटा क्रिएट करने के लिए इस तरीके का लिस्ट क्रिएट किया गया है। एफ ए टी एफ के बारे में कुछ बात यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए लिस्टिंग रिजीम जो है ना उसमें वीकनेस देखने को मिलता है।
अगर अब तक हम लोग यहाँ पे सिविरिटी ऑफ कंसिक्वेंसेस देखें तो ब्लैक लिस्ट एक क्वांटम जंप है। अगर ग्रे लिस्ट में देखें तो पहले ग्रे लिस्ट में कंट्री को डाला जाता है, एक तरीके का वार्निंग है, फिर उसके बाद ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाता है कम्प्लीटली ब्लॉक। जो स्ट्रक्चरल यहाँ पे वीकनेस है एफ ए टी एफ में, ये रिफ्लेक्ट होता है। और साथ ही साथ अगर हम लोग देखें तो लैक ऑफ इफेक्टिवनेस है। एफ ए टी एफ जो ये रियलाइड होता है एश्योरेंस में विदाउट एक्चुअली जो यहाँ पे एक्चुअल परफॉर्मेंस है उसको कंसीडर करते हुए। तो 2015 में क्या हुआ था कि पाकिस्तान को जो है यहाँ पे ग्रे लिस्ट से बाहर निकाल दिया गया था, और क्योंकि यहाँ पे कुछ लीगल मेजर्स लिया गया था, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे निकाला गया। लेकिन फिर से इसका काम ही यही है, पाकिस्तान के आप देखते हो कि बार बार जो है वो यहाँ पे ग्रे लिस्ट से बाहर आ रहा है, लेकिन फिर भी उसकी जो हरकतें हैं वो यहाँ पे सुधर नहीं रहा है। अदर्स अगर हम लोग देखें तो कुछ कंसर्न्स है जो कि रेज़ किया गया है, वो भी ग्रुप के इनफॉर्मल मेथड कि कैसे यहाँ पे वो प्रेसिडेंट को सेलेक्ट करते हैं। इस ग्रुप के जो प्रेसिडेंट होते हैं उनको सेलेक्ट करने का जो ज़रिया है उससे अदर मेंबर्स जो है वो यहाँ पे खुश नहीं है। साथ ही आप देखो यहाँ पे कोई भी इंटरनेशनल एग्रीमेंट नहीं है कि क्या यहाँ पे टेररिज्म को कॉन्स्टिट्यूट करता है, किसको टेररिज्म कहेंगे, कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ है जिसको कि आतंकवाद कहेंगे, या फिर कैसे यहाँ पे हम लोग समझे कि हाँ ये जो पैसा है ये टेररिस्ट फाइनेंसिंग में जा रहा है, टेररिस्ट एक्टिविटी फैलाने के लिए जा रहा है, तो ये हम लोग समझ नहीं पा रहे। साथ ही अगर देखें कंट्रीज़ जो है वो भी अपनी म्यूचुअल लीगल जो असिस्टेंस है उसको फैलाने में कमी यहाँ पे देखने को मिला। इन्फॉर्मेशन शेयरिंग भी उस तरीके का नहीं हो पा रहा, कॉपरेशन भी अगर हम लोग नेशनल सेक्टर्स के साथ देखें तो वो भी यहाँ पे बेटर तरीके से नहीं हो पा रहा है। इम्प्लीमेंटेशन इश्यूज़ हैं, जो भी यहाँ पे बातें कही जाती है या फिर जो भी यहाँ पे फंडा है उन सब की कमी हम लोग को देखने को मिलता है कि सही तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं हो पा रहा है, ये भी एक प्रॉब्लम है। अब आगे यहाँ पे बताया जा रहा है कि सबसे पहले हम लोग यहाँ पे कैटेगराइज करना होगा ग्रे लिस्ट के ही अंदर में, ठीक है। तो अगर हम लोग देखें ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट में तो यहाँ पे बहुत सारा स्कोप है कि darker shade of grey, grey, okay, कि ग्रे में भी अगर हम लोग यहाँ पे कंट्रीज़ को डालते हैं तो उसमें भी कहीं ना कहीं इनको फ्रीडम दिया जा रहा है कि आप कुछ गलत काम कर सकते हो या फिर इस तरीके का टेररिस्ट फाइनेंसिंग वगैरह, ये सारा चीज़ जो है कहीं ना कहीं अगर हम लोग देखें तो वो चल रहा है। तो इस पर भी हम लोग को फर्दर कैटेगराइज करना होगा। साथ ही अगर हम लोग देखें तो इसमें भी आप देखो कि ग्रे लिस्ट में भी जुरिस्डिक्शन होना चाहिए और यहाँ पे एक विल होना चाहिए कि एफ ए टी एफ की जो भी रिकमेंडेशन है ना उसमें हम लोग को यहाँ पे उस सारे रिकमेंडेशन को इम्प्लीमेंट करना है। साथ ही अदर एक्सट्रीम देखें तो जुरिस्डिक्शंस जो है ना इसकी कैपेसिटी होनी चाहिए, बट एक चीज़ होता है ना कि हाँ आ, कि जो भी जुरिस्डिक्शन में है उसमें कैपेसिटी होनी चाहिए कि हाँ ये काम तो करना ही है। साथ ही एफ ए टी एफ को ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव बनानी चाहिए। हम लोग हमेशा यहाँ पे बात करते हैं कि हाँ एफ ए टी एफ की मीटिंग हुई, लेकिन एफ ए टी एफ की मीटिंग में अगर हम लोग देखें तो उस तरीके का यहाँ पे जो भी रिकमेंडेशन निकल कर आता है उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं देखने को मिलता है। साथ ही इसकी रिप्रेजेंटेशन की अगर हम लोग बात करें तो वो भी यहाँ पे उतना बेटर नहीं है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। न्यू रिस्क को हम लोग को इंक्लूड करना चाहिए। हम लोग यहाँ पे दो पुरानी जो रिस्क है, मनी लॉन्ड्रिंग है, टेररिस्ट फाइनेंसिंग है, इसी पे ये काम करता है। तो आज के डेट में आप देखते हो साइबर क्राइम है, बहुत तरीके की प्रॉब्लम है, तो उसको भी कहीं ना कहीं यहाँ पे इंक्लूड करना चाहिए। ये भी एक यहाँ पे एरिया कहा गया है। साथ ही अगर हम लोग देखें तो पॉलिसी एडवाइस और टेक्निकल असिस्टेंस यहाँ पे प्रोवाइड करने की ज़रूरत है। एफ ए टी एफ को यहाँ पे एक सब्सटेंशियल टेक्निकल असिस्टेंस प्रोवाइड करना चाहिए।
वो भी जितने भी मेंबर कंट्रीज़ हैं, और जो उनका लीगल रेगुलेटरी और जो इंस्टीट्यूशनल फाइनेंशियल सुपरवाइजरी फ्रेमवर्क है उसको भी और ज़्यादा मजबूत करने की ज़रूरत है। फाइन, सो ये सारे हैं। लेकिन अभी हम लोग समझते हैं कि ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट में क्या क्या बातें की गई हैं। ग्रे लिस्ट यानी कि यहाँ पे अगर हम लोग देखते हैं कि क्यों कंट्रीज़ को ग्रे लिस्ट में रखा जाता है, तो देखिए कुछ डिफिशियंसी कंट्रीज़ में कुछ कमी रह जाती है, यानी कि जो भी यहाँ पे अगर वो ऐसी देश जो कि टेररिस्ट फैला रही है या फिर मनी लॉन्ड्रिंग को बढ़ावा दे रही है या फिर यहाँ पे देखो कि प्रोलिफरेशन हो रहा है फाइनेंसिंग का, तो अगर ये सारा काम हो रहा है तो उन देशों को ग्रे लिस्ट में डाला जाता है। ब्लैक ब्लैक लिस्ट में क्यों किसको डाला जाता है, यहाँ पे आप देखो ब्लैक लिस्ट में क्या होता है कि सिग्निफिकेंट स्ट्रैटेजिक डेफिशिएंसी है। It means कि आप देखो कि यहाँ पे कुछ डेफिशिएंसी है, लेकिन अगर ये डेफिशिएंसी मीन्स आप समझते हैं कि हर एक चीज़ की लिमिट होती है, जब वो लिमिट की बाउंड्री अगर क्रॉस हो जाए तो इसी में हम लोग कहते हैं कि एक एक्सीड कर दिया, ओके, तो एक्सीड जो हो रहा है उसी को हम लोग यहाँ पे कह रहे हैं कि डेफिशिएंसी निकल कर आ रही है। अगर ये तीनों चीज़ पे यानी कि जो मनी लॉन्ड्रिंग है, टेररिस्ट फाइनेंसिंग है, प्रोलिफरेशन ऑफ फाइनेंसिंग है, अगर इन तीनों पे काम नहीं किया जा रहा, इन तीनों पे कंट्री रोक नहीं लगा रही है, तो फिर उस कंट्री को जो है बार बार वार्निंग देने के बाद क्या किया जाता है, ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाता है। अब ब्लैक लिस्ट ये, ये समझते हैं कि ग्रे लिस्ट में डालने से इसका इम्प्लीकेशन क्या होता है। तो कंट्रीज़ को आप जानते हो कि फॉर्मली कमिट करना पड़ता है कि हाँ वो कुछ एक्शन प्लान लेकर आएंगे जिससे कि जो भी उनके देश में कमी है उसको वो पूरा करेंगे। साथ ही कुछ सर्टेन कंडीशंस है जो कि एफ ए टी एफ के द्वारा यहाँ पे रखा गया तो उसको भी यहाँ पे फुलफिल करेंगे। ब्लैक लिस्ट में अगर हम लोग बात करें तो ब्लैक लिस्ट में क्या है कि यहाँ पे कंट्रीज़ जो है उनको यहाँ पे एडवांस अप्लाई करना होगा, इन्हेंस करना होगा, आ, वो भी मोस्ट सीरियस केसेस में। तो कंट्रीज़ को यहाँ पे जो है काउंटर मेजर्स के लिए भी बुलाया जा सकता है। तो ये सारा काम होता है, ठीक है। ब्लैक लिस्ट जो है वो आप समझो कि वो अब एंड हो गया, ठीक है। अगर कोई कंट्री ब्लैक लिस्ट में है तो फिर वो अभी तक तो देखिए बहुत सारी कंट्रीज़ जो है ग्रे लिस्ट में है, ब्लैक लिस्ट में है, तो उसको समझते हैं कि कौन कौन सी कंट्री कहाँ कहाँ इसको रखा गया। लेकिन इससे पहले एफ ए टी एफ की रिकमेंडेशन समझते हैं। मेजर्स जो है वो यहाँ पे आपका क्रिमिनल जस्टिस में रखा गया, रेगुलेटरी सिस्टम में रखा जाता है, प्रिवेंटिव मेजर्स बहुत ज़्यादा लिया जाता है, साथ ही इस्टेब्लिशमेंट होती है कॉम्पिटेंट अथॉरिटीज़ की, साथ ही अरेंजमेंट किया जाता है कि जिसके साथ हम लोग अदर कंट्रीज़ के साथ कोऑपरेट कर सके, और मेजर्स से लिया जाता है जिससे कि हम लोग ट्रांसपेरेंसी को इंश्योर कर सके। ओके, सो ये सारी बातें एफ ए टी एफ के तहत यहाँ पे कहा जा रहा है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के तहत। ओके, तो यहाँ पे हम लोग ने डिटेल में देखा कि एफ ए टी एफ क्या है, एफ ए टी एफ में कौन-कौन से यहाँ पे लिस्ट होते हैं, अभी क्या यहाँ पे प्रोग्राम किया जा रहा है, अभी क्यों बातें की जा रही हैं, एफ ए टी एफ की रिकमेंडेशन के बारे में समझे, ईच एंड एवरी पॉइंट की कितनी कंट्रीज़ है यहाँ पे। ओके, उसके बाद यहाँ पे शॉर्ट कमिंग की एफ ए टी एफ में क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है, उसके बाद हम लोग ने यहाँ पे देखा कि आगे हम लोग को क्या करना चाहिए। अब आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो कि है इंटरपोल। इंटरपोल क्या है? International criminal police organisation. Okay, Interpol इस बार बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, तो make sure I am hundred and ten percent sure कि इससे UPSC प्रीलिम्स में तो क्वेश्चन बनेंगे ही। तो मेनली हुआ क्या है कि first time ever police metaverse Specifically design for law enforcement agencies जो है वो यहाँ पे पहली बार ऐसा बनाया गया है। तो चलिए देख लेते हैं मेटावर्स क्या है। तो मेटावर्स कहने का मतलब है कि real time three D virtual spaces है। थ्री डी पिक्चर्स आप लोग देखते हो ना, थ्री डी मूवीज़ देखते हो, जैसा लगता है कि रियल है, हमारे आंखों के सामने है। तो उसी तरीके से real time three D virtual spaces बनाया जा रहा है जहाँ पे यूज़र्स जितने भी हैं ना वो मिल सकते हैं, कुछ क्रिएट कर सकते हैं, काम कर सकते हैं, गुड्स और सर्विसेज बाय कर सकते हैं और कुछ इवेंट्स वगैरह भी अटेंड कर सकते हैं अदर पीपल्स के साथ जो कि सेम फिजिकल स्पेस में यहाँ पे नहीं बिलोंग कर रहे हैं। इंटरपोल मेटावर्स क्या है? तो यहाँ पे रजिस्टर्ड यूज़र्स जितने भी होते हैं ना उनको अलाउ किया जाता है कि आप अपना वर्चुअल टूर जो है वो कर सकते हो। It means कि जो जनरल सेक्रेटेरिएट है, इनकी हेडक्वार्टर आपको फ्रांस के लियोन में देखने को मिलेगा, तो उसका क्या होता है कि यहाँ पे वर्चुअल टूर वो कर सकते हैं और अदर ऑफिसर्स के साथ भी इंटरेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि अवतार वगैरह, उनके अवतार्स है या फिर ट्रेनिंग कोर्सेज वगैरह भी करना है तो वो भी वर्चुअल टूर के थ्रू हो सकता है, थ्री डी में हो सकता है। ओके, तो ये जो मेटावर्स है ये आपका इंटरपोल सिक्योर क्लाउड के थ्रू यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है और एक न्यूट्रलिटी ये एश्योर करता है। किसी भी तरीके का यहाँ पे आप देखो कि आ, कोई भी तरीके का एक कहते हैं ना कि पक्षपात ये नहीं होगा, न्यूट्रलिटी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और इसको 195 जो टोटल कंट्रीज़ है हमारे आ, इस अर्थ में, उनके द्वारा यहाँ पे एक्सेस भी किया जाएगा और कुछ अदर बेनिफिट्स भी उनको मिलता है, जैसे कि रिमोट वर्क है, अपना लोकल वर्क है वो कर रहे हैं, नेटवर्किंग का काम कर रहे हैं, या फिर कुछ एविडेंस वगैरह अगर कलेक्ट करना है, प्रिजर्व करना है जो भी क्राइम सीन से, तो वो भी यहाँ पे कलेक्ट करके रख रहे हैं। ओके, अब समझते हैं कि what is interpole. Interpol एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें आपके टोटल 195 मेंबर कंट्रीज़ है। इससे क्या होता है कि एक दूसरे कंट्री जो है एक दूसरे के कंट्री में जो पुलिस फोर्सेस होती है वो आपस में कनेक्ट होते हैं और उनको काफ़ी हेल्प मिलता है। सपोज that, suppose that क्या एग्जांपल हमारे यहाँ जो है विजय माल्या, जो कि हमारे देश के बैंकों को चूना लगाकर जब यूके भागे तो यूके की पुलिस को उनके बारे में कैसे पता चला? ऐसे पता चला कि हमारे देश की जो पुलिस फोर्स है वो यूके के पुलिस फोर्स से कनेक्टेड है, वो भी इंटरपोल के थ्रू। तो यानी कि जो भी चोर आप देखो कि अगर कोई भी लोग हमारे देश में या फिर कहीं पे भी एक कंट्री में क्राइम करके दूसरे कंट्री में जाकर छिपने का कोशिश करते, बचने का कोशिश करते, तो वो पकड़ में आते हैं इंटरपोल के थ्रू। ओके, तो यहाँ पे आप देखो कि मेंबर कंट्रीज़ जो है वो शेयर करते हैं, एक्सेस करते हैं डेटा भी जो भी क्राइम और क्रिमिनल से रिलेटेड है। साथ ही यहाँ पे जनरल सेक्रेटेरिएट कोऑर्डिनेट्स भी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि डे टू डे एक्टिविटी में देखने को मिलता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि ध्यान रखना है। साथ ही अगर आप देखो तो इसमें जो है वो नेशनल सेंट्रल ब्यूरो है हर एक मेंबर कंट्री में, जो कि एक सेंट्रल पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है दोनों के लिए, एक जनरल सेक्रेटेरिएट के लिए भी और अदर जो एन सी बीज़ है, जितने भी नेशनल सेंट्रल ब्यूरो है उनके बीच में एक आप देखो कि एक सेंट्रल पॉइंट है। हर एक नेशनल जो सेंट्रल ब्यूरो है वो पुलिस ऑफिसर्स के द्वारा ये रन किया जाता है उस कंट्री के, और यूजुअली आप देखो तो गवर्नमेंट मिनिस्ट्री जो रिस्पॉन्सिबल है पुलिसिंग में उसी में वो बैठते भी है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है इंडिया में। तो इसी में आपको देखने को मिलेगा कि इनका बैठक होता है। अब यहाँ पे टाइप ऑफ इंटरपोल नोटिसेज आप देख सकते हो कि डिफरेंट टाइप ऑफ नोटिस है जो कि यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट आपके कलर्स में यहाँ पे डिनोट किया गया।
रेड नोटिस है, रेड नोटिस कहने का मतलब है कि कोई वांटेड पर्सन है उनको अरेस्ट करना है। ब्लू नोटिस है, कहने का मतलब है कि अगर एडिशनल इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी है किसी पर्सन के आइडेंटिटी, लोकेशन और एक्टिविटीज़ को लेकर। ग्रीन नोटिस है जो कि अगर वार्निंग दे रहा है या इंटेलिजेंस बता रहा है अबाउट पर्सन जो कि किसी भी तरीके का क्रिमिनल ऑफेंस कमिट किए हैं। येलो नोटिस कहने का मतलब है कि आ, किसी मिसिंग पर्सन को लोकेट करने में हेल्प मिलेगा। ब्लैक नोटिस इशू करने का मतलब है कि इन्फॉर्मेशन चाहिए जो भी अनआइडेंटिफाइड बॉडीज़ है। कुछ ऐसे बॉडीज़ होते हैं जो कि आइडेंटिफाई नहीं किया जाता है कि किन का है, इनके फैमिली मेम्बर्स कौन है या फिर इनके बारे में कुछ भी तरीके की इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही है। तो जो अनआइडेंटिफाइड बॉडीज़ होते हैं उनके इन्फॉर्मेशन को सीक करने के लिए ब्लैक नोटिस इशू किया जाता है। ऑरेंज नोटिस की बात करें तो यहाँ पे वार्न किया जाता है किसी इवेंट को, किसी पर्सन को या फिर कोई ऑब्जेक्ट है, प्रोसेस है, उसको वार्न करने के लिए दिया जाता है। पर्पल नोटिस है यानी कि कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना, वो भी आप देखो किसी ऑब्जेक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना, किसी डिवाइस के बारे में यहाँ पे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना, तो ये पर्पल नोटिस के तहत आता है। साथ ही एक है Interpol un United Nation Security Council special notice, तो ये इशू किया जाता है कुछ ग्रुप्स के लिए या इंडिविजुअल के लिए जो कि यहाँ पे United Nation Security Council sanction committee में टारगेट किए गए, तो उनके लिए उनकी तरफ से ये इशू किया जाता है। So these are the different colour of notice जो कि यहाँ पे इशू किया जाता है according to the situation. Okay, अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करें कि आज के डेट में इंटरपोल न्यूज़ में क्यों है, क्या क्या इशूज़ अराइजेज है, तो सबसे पहली बात है यहाँ पे एक्स्ट्राडिशन। इंटरपोल आप देखो कि कोई भी इन्फ्लुएंस नहीं है, अगर इनके मेंबर स्टेट में देखें या फिर एक्स्ट्राडिशन जो पॉसिबल होता है वो सिर्फ बायलैटरल एग्रीमेंट के थ्रू होता है, ना कि इंटरपोल के थ्रू होता है। तो अगर हम लोग इसमें देखें तो आइडियोलॉजिकल इश्यूज़ भी हैं, जैसे कि पॉलिटिकल असाइलम हो गया, हॉस्पिटैलिटी हो गई रिफ्यूजीज़ के लिए, तो ये सब भी एक यहाँ पे एक कॉज ऑफ कंसर्न है। सेकेंड, पॉलिटिकली अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे पॉलिटिकली मोटिवेटेड अरेस्ट होता है, किसी को भी अरेस्ट करना होता है यहाँ पे इंटरपोल के थ्रू या फिर ऐसे पुलिस ऑफिशियल्स के थ्रू, तो इसमें क्या होता है ना कि वो जिसको भी अरेस्ट करना होता है वो पॉलिटिकली मोटिवेटेड होता है, तो ये भी एक कॉज ऑफ कंसर्न है। जैसे कि आप देख सकते हो अरेस्ट ऑफ यहाँ पे बेलारूसियन पॉलिटिशियन का करना हो या यूक्रेनियन पॉलिटिशियन का करना हो, तो ये सब इंटरपोल के थ्रू होता है। साथ ही इंटरपोल कॉन्स्टिट्यूशन है जो कि अंडर आर्टिकल टू में कहा गया है कि मेंबर स्टेट्स जो है वो यहाँ पे ऑब्लाइज नहीं है कि वो जो जनरल सेक्रेटेरिएट का डिमांड है उसके साथ वो कंप्लाइन करे। साथ नेशनल सॉवरेनिटी की अगर हम लोग बात करें तो मेंबर स्टेट्स जो है वो कम्प्लीटली फ्री है कि वो इंडिविजुअल जो इंटरेस्ट है उसको परस्यू करे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है ना कि जितने भी मेंबर स्टेट है 195 है, तो वो पूरी तरीके से फ्री है कि वो अपना इंडिविजुअल जो इंटरेस्ट है उसको वो परस्यू कर सकते हैं। करप्शन की अगर हम लोग बात करें तो कई बार करप्शन की केसेस भी इंटरपोल के सामने निकल कर आई है। 2015 में आप देख सकते हो कि इंटरपोल को यहाँ पे क्रिटिसाइज़ किया गया था multi million dollar corruption deals को लेकर, जो कि प्राइवेट सेक्टर के साथ यहाँ पे किया गया था। और ये कौन सा है, तो फिक्की जो federation of international football association है फीफा, तो इसके, इसके तरफ जुड़ के जो है काफ़ी ज़्यादा मिलियंस ऑफ डॉलर जो है यहाँ पे खर्च करने का, करप्शंस का यहाँ पे मामला निकल कर आया था। लेकिन इससे पहले हम लोग समझते हैं कि इंटरपोल का काम करने का प्रिंसिपल क्या है। तो प्रिंसिपल यहाँ पे है कि 195 अगर कंट्रीज़ है तो उनके नेशनल सॉवरेनिटी को रिस्पेक्ट करना है। सेकंड है कि न्यूट्रलिटी, न्यूट्रलिटी पे वर्क करता है, किसी भी तरीके की किसी कंट्री को ज़्यादा फेवर नहीं करते। साथ ही कांस्टेंट एंड एक्टिव कॉपरेशन है, अगर कॉपरेशन करना है, पार्टिसिपेशन करना है तो वो एक्टिव है। साथ ही रिस्पेक्ट करना है जो भी ह्यूमन राइट्स है, इतने सारे कंट्रीज़ के लोग हैं तो उनके ह्यूमन राइट्स को भी रिस्पेक्ट करना है। ओके, वे फॉरवर्ड में कहा जा रहा है कि हमें क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले पावर को पॉजेस करना चाहिए। ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे जो है वो पावर को पोजेस करती है to make their members obey their decisions. Okay, जो भी डिसीजंस यहाँ पे इंटरपोल के द्वारा दिया जाता है उसको ओबे करना होगा। कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने की ज़रूरत है। इन इंटरपोल को क्या है कि अपने जो संविधान है उसको थोड़ा अमेंड करें और एक एजर्टिव पोजीशन यहाँ पे अडॉप्ट करे as a super national police force. Police reform करने की ज़रूरत है, जो कि आज से नहीं, बहुत सारे यहाँ पे कमेटी है जिनकी रिकमेंडेशन आ चुकी है पुलिस रिफॉर्म को लेकर। तो इंटरपोल को भी यहाँ पे अपने मेंबर स्टेट को सेंसिटाइज करने की ज़रूरत है, वो भी वाइट कॉलर क्राइम्स को लेकर। साथ ही रेड नोटिस की अगर हम लोग बात करें तो इंटरपोल को यहाँ पे रेड नोटिस को डिलीट कर देना चाहिए। It means कि जो भी यहाँ पे गारंटेड रिफ्यूजी स्टेटस मिला है as per the 1951 refugee convention के थ्रू, तो यहाँ पे थोड़ा सा इशू हो जाता है। रेड नोटिस क्यों करते हैं, जिसको भी यहाँ पे अरेस्ट करना हो, तो इसलिए यहाँ पे क्या होता है कि समटाइम्स जो है रिफ्यूजी के लिए ही ज़्यादा से ज़्यादा आप देखो रेड नोटिस इशू हो जाता है, तो यहाँ पे एक ट्रबल क्रिएट हो जाता है। रिफ्यूजी राइट की अगर हम लोग बात करें तो इंटरपोल को यहाँ पे एक मैकेनिज्म इस्टेब्लिश करनी चाहिए जिससे कि जो राइट्स ऑफ पीपल है इंटरनेशनल रिफ्यूजी स्टेटस के साथ जो उसको भी मिला हुआ है, तो उनके राइट्स को प्रोटेक्ट किया जा सके। ओके, तो यहाँ पे ये वे फॉरवर्ड है। अब समझते हैं कि इंटरपोल की अब तक की अचीवमेंट देख लेते हैं कि अच्छा अच्छा काम इन्होंने क्या क्या किया। I D आठ है, ये एक मोबाइल ऐप है जो कि इंटरपोल के द्वारा लॉन्च किया गया। और स्टोलन कल्चर जो प्रॉपर्टी है, जैसे आप देखते हो कि किसी कल्चर प्रॉपर्टी है उसको चोरी कर लिया जाता है, स्मगलिंग वगैरह को रिड्यूस करना या फिर जो भी स्टोलन वर्क है उसको यहाँ पे रिकवर करना, तो ये सब यहाँ पे मोबाइल ऐप के थ्रू होता है। और रोमानिया में आप देखो पुलिस जो है वो यहाँ पे थर्टीन सेंचुरी की जो गॉथिक क्रॉस है उसको यहाँ पे रिकवर किया, चोरी हो चुका था ये भी। बॉर्डर को सिक्योर करते हैं, यानी कि यहाँ पे आप देखो इंटरपोल की जो डेटाबेस है वो यहाँ पे है कि लोगों को आइडेंटिफाई किया जाता है, जो भी यहाँ पे टेररिज्म, मर्डर, ड्रग ट्रैफिकिंग वाला काम करते हैं तो उनको आइडेंटिफाई किया जाता है। ट्रेनिंग की अगर बात करें तो पुलिस है, इमिग्रेशन अथॉरिटीज़ है, जिनको यहाँ पे स्पेशलाइज्ड इंटरपोल ट्रेनिंग भी वगैरह दिया जाता है फॉरेंसिक आइडेंटिफिकेशन टेक्निक को लेकर। ह्यूमन ट्रैफिकिंग की बात करें तो कुछ ऑपरेशंस ऐसे भी हैं जो कि ये दिखाती है कि जो भी लोगों को यहाँ पे तस्करी बनाया जाता है, एक देश से दूसरे देश में बेचा जाता है ले जाकर, उन पे भी काफ़ी ज़्यादा ये <clears throat> काम किए इसको कम करने के लिए। सिक्योरिंग साइबर स्पेस है, मल्टी सेक्टर अगर पार्टनरशिप्स की बात करें जो कि इमर्जिंग ट्रेंड्स को ये मॉनिटर करते हैं और पब्लिक अवेयरनेस को भी रेज़ कर रहे हैं, वो भी ऑनलाइन रिस्क को लेकर, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है कि साइबर स्पेस भी यहाँ पे सिक्योर हो पा रहा है। ओके, अब इसके बाद एनसीबी के बारे में समझ लेते हैं, जो नेशनल सेंट्रल ब्यूरो है हमारे देश में। तो एनसीबी जो कि न्यू दिल्ली में है, एक सोल ऑथराइज्ड एजेंसी हमारे देश में, जो कि पुलिस एजेंसीज़ के साथ काम करती है, यानी कि दूसरे कंट्रीज़ की जो पुलिस एजेंसीज़ है उनके साथ जो मिलकर काम करते हैं उनको हम लोग एनसीबी कहते हैं। एनसीबी एक सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो हमारे देश में सीबीआई है उसी का एक ब्रांच है, और ये किसके कंट्रोल में? डिप्टी डायरेक्टर और दो असिस्टेंट डायरेक्टर के कंट्रोल में है ये। ओके, तो इसको ध्यान रखना है। इंटरपोल का जो क्राइम प्रोग्राम है ना, इसको भी देख लीजिए कि ये तीन बेसिक फंडे पे काम करता है। सबसे पहले है कि टेररिज्म को काउंटर करना, फिर है कि ऑर्गेनाइज्ड और इमर्जिंग क्राइम को देखना, फिर साइबर क्राइम को देखना। टेररिज्म को जो काउंटर किया जाता है, यहाँ पे क्या है कि मेंबर कंट्रीज़ को असिस्ट करना कि आप जो भी टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हो रही है उसको प्रिवेंट करो या डिसरप्ट करो किसी भी तरीके से। ऑर्गेनाइज्ड और जो इमर्जिंग क्राइम है उसको भी यहाँ पे टैकल किया जाता है। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम कहकर कहने का मतलब है कि पूरी तरीके से प्लान करो। इमर्जिंग क्राइम है, जिस तरीके से क्राइम बढ़ते जा रहा है, साइबर क्राइम बढ़ते जा रहा है, तो उस पर भी यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा यहाँ पे ध्यान दिया जा रहा है। Okay, so guys this is all about Interpol. I hope you understand this lesson. And जो भी फैक्ट्स एंड फिगर्स है उसको एक जगह इकट्ठा करके रखिए और अभी न्यूज़ में क्यों है ये समझने का कोशिश कीजिए। और मेनली यहाँ पे मुझे लगता है ये इंपॉर्टेंट है जिससे कि क्वेश्चन बन सकते हैं। Fine, coming to the next and last article जो कि है नॉर्ड स्ट्रीम। सो जो यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम है इनके द्वारा ये कहा गया है कि मीथेन गैस की लीकेज, क्यों? क्योंकि यहाँ पे नॉर्ड स्ट्रीम जो है वो रप्चर हो रही है। नेचुरल गैस पाइपलाइन सिस्टम है जो कि बिगेस्ट सिंगल रिलीज है, तो यहाँ पे मीथेन गैस जो है यहाँ पे लीक कर रहा है, तो एक बिग कॉज ऑफ कंसर्न है। नॉर्ड स्ट्रीम है क्या? नॉर्ड स्ट्रीम आप देखो एक प्राइमरी नेटवर्क है जो कि यहाँ पे गैस रीच होता है कहाँ से कहाँ तक, तो जर्मनी से रशिया से जर्मनी, ठीक है। तो ये आप देखो कि यहाँ पे रशिया है, यहाँ से आपका जो है ये रेड वाली जो लाइन है ये नॉर्ड स्ट्रीम है, इसको कहा गया है, जो कि गैस यहाँ से आपका रशिया से लेकर जर्मनी तक पहुँचता है। ये बाल्टिक सी होते हुए ये आपका पहुँच रहा है। नॉर्ड स्ट्रीम वन है जो कि 1224 किलोमीटर है और ये आपका रशिया से लेकर जर्मनी तक चलता है। उसके नीचे नॉर्ड स्ट्रीम टू है जो कि 1200 किलोमीटर तक है, ये भी रशिया के से जर्मनी तक जाता है। ओके, इसका ये नॉर्ड स्ट्रीम का फ़ायदा क्या है? सबसे पहले तो आप देखो कि ये गैस रूट है, ठीक है, तो इकोनॉमिकली और इन्वायरमेंटल ये काफ़ी फ्रेंडली है। 1224 किलोमीटर, it means कि 11 बिलियन डॉलर तक का ये अंडर वाटर लिंक है जो कि सबसे शॉर्टेस्ट है, मोस्ट इकोनॉमिकल और इन्वायरमेंटल फ्रेंडली रूट है, जिससे कि जो रशिया का गैस एक्सपोर्ट है जर्मनी में वो डबल हो रहा है। एनर्जी सिक्योरिटी है यूरोप वाले कंट्री में, ठीक है। उसके बाद एक स्टेबिलिटी मिल रहा है इस रीजन में। ये जो पाइपलाइन है ये एक स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है जितने भी इंपॉर्टेंट एमर्जी एनर्जी ट्रेड वगैरह है, क्योंकि रशिया की जो डिपेंडेंसी है यूरोपियन यूनियन में ये काफ़ी हद तक है, तो चलिए इससे भी इसको बेटर एक रूट मिल पा रहा है। ओके, मीथेन जो है वो ग्रीन हाउस गैस है, ये 80 टाइम्स मोर हार्मफुल है अगर हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड के कंपैरिजन में देखें तो, ठीक है। और मीथेन का क्या है ना कि लंबे समय तक ये एटमॉस्फेयर में रहता है। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड अगर हमारे एटमॉस्फेयर में है तो वो काफ़ी लंबे समय तक रहेगा, 20 साल तक रहेगा, लेकिन अगर वही मीथेन की बात करें तो ये 50 साल तक भी हमारे एटमॉस्फेयर में रह सकता है। ये रिस्पॉन्सिबल है जो कि यहाँ पे आज की डेट में ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती जा रही है ना, उसके लिए कार्बन डाइऑक्साइड से ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल मीथेन है। फाइन, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और छोटी आर्टिकल है, but this is very important. Fine, so guys this is all about international relation. Tomorrow we will begin with economy lesson. तो आज के लिए बस इतनी ही रखती हूँ। I hope you like this video और इस लेसन से आपको कुछ इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिलते होंगे। तो अगर इन्फॉर्मेशन मिलते हैं और आपको फ़ायदा होता है तो इसके लिए हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो सब्सक्राइब करके। डेली बेसिस पे आपको यहाँ पे Vision Ias की करंट अफेयर्स मैगजीन्स हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो मिलती हूँ कल इसी टाइम पे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.